हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बिल्कुल बढ़िया होंगे, बिल्कुल मजे में होंगे यार। यार पहली बार मिल रहे हैं हम लोग, राइट? तो बेटा मेरा नाम है केशव जाजू एंड हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं हमारी जो सीरीज चल रही है कंप्लीट चैप्टर का क्विक रिवीजन, उसके एक बहुत ही बदनाम चैप्टर को लेके। सर बदनाम चैप्टर, बेटा ऑब्वियसली यार जो बच्चे p block elements पढ़ चुके हैं एक बार स्कूल में, या जो बच्चे ऑलरेडी कोचिंग से पढ़ रहे हैं, आप लोग जिस भी तरीके से पढ़ चुके हैं यार, सब बच्चों को पता है ये चैप्टर हमारी केमिस्ट्री की दुनिया का, स्पेशली इनऑर्गेनिक की दुनिया का सबसे बदनाम चैप्टर है। सर ऐसे तो इनऑर्गेनिक की भी कोई खास इज्जत है नहीं। सही बोल रहे हो यार तुम। इनऑर्गेनिक से बच्चे को लगता है यार सब कुछ रटंत है, कुछ समझ तो आता नहीं है, बस चीजों को रटते रहो रटते रहो और जाते रहो, हम तो छोड़ के ही चले जाएंगे। तो बेटा ट्रस्ट मी, इनऑर्गेनिक बहुत ही स्कोरिंग पार्ट है। अगर इनऑर्गेनिक पे तुम्हारी एज है ना, तो एक तो तुम्हें पेन उठाने की जरूरत नहीं है और फ्री के नंबर है, फ्री के चीजें याद आई टिक किया, याद आई टिक किया। बिलीव मी, आप फिजिकल केमिस्ट्री का सवाल सॉल्व करोगे थोड़ा पेन चलाना पड़ेगा, कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। ऑर्गेनिक का सवाल सॉल्व करोगे थोड़ा सा मैकेनिज्म में दिमाग लगाना पड़ेगा। यार इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर तो अगर चीजें दिमाग में छपी हुई हैं तो बस टिक ही करनी होती है। और भैया सवाल फिजिकल का हो, फिजिक्स का हो या इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का हो, दिला के तो बराबर ही नंबर जाएगा ना यार, दिला के तो चार नंबर ही जाएगा। बट यहां पे चार नंबर लाना बड़ा आसान है अगर तुमने थोड़ा इंटरेस्ट से पढ़ लिया तो। ठीक है, I understand कुछ चीजें आपको याद करनी पड़ती हैं, कुछ चीजें आपको रटनी पड़ जाती हैं, बट बेटा अगर आप चीजों को लॉजिक से समझोगे, चीजों को समझ समझ के याद करोगे या समझोगे ना, लिख लिख के पढ़ोगे, तो उतना मुश्किल भी नहीं लगेगा। ठीक है जी, तो आज मैं मिला हूं आप लोगों से और हम आज की सभा में कोशिश करेंगे कि ये जो बदनाम चैप्टर है इसको थोड़ी इज्जत दिला दे। ठीक है, थोड़ा सा इससे प्यार मोहब्बत कर ले, थोड़ी सी चीजें हमारे लिए ऐसी बना ले कि NEET में जब भी कोई सवाल आएगा हमारे लिए बिल्कुल केक वॉक हो जाएगा। ठीक है साहब, हम क्या करने वाले हैं, हम p block elements को थरली रिवाइज करेंगे। बेटा देखो, हमेशा बोला जाता है, सब बोलते हैं, मैं भी यही बोलूंगा, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए your NCERT is your bible. NCERT के बाहर कुछ नहीं पूछा जाता, पर एनसीईआरटी की एक एक लाइन से वो जो टेबल्स बनी होती है जिनको हम इग्नोर कर देते हैं, उनके नीचे जो छोटे छोटे अक्षरों में लिखा होता है उन तक से सवाल पूछा जाता है। और फिर बच्चा कहता है सर ये तो आउट ऑफ सिलेबस था। अरे बेटा ढंग से देख तो सही एनसीईआरटी। तो NCERT is your bible, NCERT अच्छे से आपको पढ़नी है। मैं यहां पे क्या करने वाला हूं, मैं जितने भी उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनसे आज तक NEET में पिछले 15, 20, 22 सवालों में, 22 सालों में जो सवाल पूछे गए हैं, उन सबसे जो मैंने कंक्लूजन निकाला है कि भैया कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो मोस्टली आस्क्ड हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनसे आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, मैं वो सारे टॉपिक्स आपसे डिस्कस करूंगा। बट यस, एक बात ध्यान से सुनना, ये सेशन इस बात की गारंटी नहीं देता कि आपके एग्जाम में 100% नंबर पी ब्लॉक में आ ही जाएंगे क्या। ये उन बच्चों के लिए है जिनको इस चैप्टर का एक क्विक रिकैप लेना है, ठीक है, या वो बच्चे जो इस चैप्टर को उठाने से डर रहे हैं वो क्या कर सकते हैं, जो पहली बार पढ़ रहे हैं और इस चैप्टर को उठाने से डर रहे हैं, एक बार ये आज का सेशन देख लेना, एक चैप्टर की बहुत बेटर, बहुत बढ़िया आउटलाइन और स्केचिंग बन जाएगी। फिर एनसीईआरटी से पढ़ना और फिर देखना तुम्हें चीजें आसान लगती है कि नहीं लगती। और जो बच्चे ऑलरेडी एनसीईआरटी पढ़ चुके हैं, ऑलरेडी एक तरीके से पी ब्लॉक को पढ़ चुके हैं और वो चाहते हैं कि उन्हें कोई ऐसा टूल मिल जाए कि भाई मैं जल्दी से एक से डेढ़ घंटे के अंदर इस चैप्टर को रिकैप कर लूं, उनके लिए सीरीज तो है ही भैया, उन्हीं के लिए लाए हैं मेजरली। बट जिन बच्चों ने नहीं उठाया वो भी इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। यार रिसोर्सेज आपको सारे मिलेंगे, रिसोर्सेज को यूज कैसे करना है ये आपको आना चाहिए। सही बात है? ओके जी, तो शुरू करें। तो बेटा मैं क्या कोशिश करूंगा, देखो कुछ चीजें हैं जो आपको याद ही रखनी पड़ेंगी, कुछ हैं जो आपके बड़े दुख दर्द हैं जीवन के, जैसे सर स्ट्रक्चर्स नहीं बनते हैं हमसे, सर वो S four O six two minus, S two O three two minus, S two O eight two minus, समझ ही नहीं आता कहां पे एस एस बॉन्ड आता है, कहां पे एस ओ एस बॉन्ड आ जाता है, कहां पे S O O S bond आ जाता है, मुझे तो परोक्सी लिंकेज ही आज तक समझ नहीं आई। उन सारी बातों के जवाब आज आपके मैं दे दूंगा और ट्रिक्स के साथ दे दूंगा, सो that ये चीजें आपके लिए चुटकियों का खेल हो जाए जो मैक्सिमम जनता के लिए नहीं हो पाती है। ठीक है, तो बेटा बहुत ही मजे के साथ पढ़ेंगे हम आज का चैप्टर, बिल्कुल एनर्जी के साथ शुरू करें हम लोग। हाउस द जोश? It should be high, right? तुम लोग बोल नहीं पा रहे हो, बट जो बच्चे ढंग से डेडिकेटेडली अभी तक मुझे सुन पा रहे हैं, एक डेढ़ मिनट जिन्होंने मुझे झेल लिया है, I hope उनके अंदर भी एनर्जी आ गई होगी। शुरू करें बेटा? चलो जी, तो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम शुरू करने जा रहे हैं p block elements का एक क्विक रिविजन। बेटा अगर मैं आपसे p block elements की बात करूं, अगर मैं आपसे p block elements की बात करूं तो कौन होते हैं ये p block elements? तो भैया सीधी सी बात है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना तो एटॉमिक स्ट्रक्चर में ही सीख लिया था ग्यारहवीं में, है ना, और उसके बाद यूज करते आ रहे हैं उसको। तो भैया वहां पे आपको सिखाया गया था कि ऐसे एलिमेंट जिनका outer most electron S subshell में जाता है, ऐसे एलिमेंट्स जिनका लास्ट इलेक्ट्रॉन एस सबशेल में जाता है, उन्हें हम कह देते हैं एस block elements. ऐसे एलिमेंट जिनका outer most electron P subshell में जाता है, उन्हें बेटा हम कह देते हैं p block elements. ऐसे एलिमेंट जिनका outer most electron D subshell में ज्यादा जाता है, उसको हम डी ब्लॉक कह देते हैं। और फिर हमारे पास में जिनमें एफ में जाता है उन्हें हम एफ ब्लॉक कह देते हैं। ये चैप्टर आप इलेवेंथ क्लास में पढ़ चुके हो, राइट? ये chapter D and F block आप ट्वेल्थ में पढ़ोगे, हम करेंगे इसका भी डिस्कशन करेंगे एक दिन, ठीक है जी। बट जो पी ब्लॉक है ये बेटा कुछ पार्ट तुमने इलेवेंथ में पढ़ा है, कुछ पार्ट तुमने ट्वेल्थ में भी पढ़ा है, ठीक बात है। आप लोग इलेवेंथ में भी पढ़ते हो इसको, और ट्वेल्थ में भी पढ़ते हो इसको। हम आज क्या करने वाले हैं बेटा, हम ट्वेल्थ वाला पार्ट डिस्कस करने वाले हैं। उसका रीजन है, उसका रीजन ये है कि बेटा ट्वेल्थ वाला जो पार्ट है उससे मेजर नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, मेजर नंबर ऑफ क्वेश्चंस, ठीक है। तो हम ये वाला पार्ट आज अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर है साहब? चलो जी, बहुत बढ़िया। आपको ये पता चल गया कि p block elements क्या होते हैं। ऐसे एलिमेंट जिनका आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन पी सबशेल में जाता है वो आपके पी ब्लॉक के ELEMENTS हैं, राइट। तो आज हमें करना क्या है, what are the topics we want to cover? We want to cover group number 15, group number 16, group number 17 and group number 18। ठीक है, ये चार ग्रुप्स में आज कवर करने वाला हूं। अलॉन्ग विद that हम कुछ ट्रिक्स सीखने वाले हैं to draw structures and, and हम ट्रिक्स सीखने वाले हैं टू लर्न रिएक्शंस। कुछ रिएक्शंस ऐसी होती हैं, कुछ ऑर्डर्स ऐसे होते हैं जिनको याद नहीं रखा जा पाता, हम बोलते हैं बहुत सारा रटने के लिए हो गया है, तो उन्हें कैसे इजीली याद रखा जा सकता है। ठीक है साहब, क्लियर है? शुरू करें बातचीत। बेटा अगर मैं यहां पे आपसे बातचीत शुरू करूं तो पी ब्लॉक के अंदर जो सवाल आपसे एग्जामिनर पूछता है ना, वो यार केमिकल बॉन्डिंग और पी ब्लॉक का मिक्सचर सा ही होता है। ठीक है, बहुत सारी चीजें आप बॉन्डिंग में पढ़ के आते हो, बहुत सारी चीजें आप यहां भी पढ़ लेते हो। तो बेटा मैं आपसे बॉन्डिंग के जो इंपॉर्टेंट फंडे हैं जो मेरे काम आने वाले हैं इस चैप्टर में, पहले वो डिस्कस करूंगा क्विकली, देन हम इस चैप्टर पे जाएंगे। अगर हम पी ब्लॉक का Introduction लें तो हमारा पी ब्लॉक होता है ये। अगर आप अपनी पीरियोडिक टेबल में देखेंगे और पी ब्लॉक को बारे में बात करेंगे तो पी ब्लॉक आपका होता है ये। ये कहां से कहां लाई करता है? ये लाई करता है ग्रुप नंबर 13 से लेके ग्रुप नंबर 18 तक, जिसमें ग्रुप नंबर 13 और ग्रुप नंबर 14 आप 11th क्लास में पढ़ लेते हो। ग्रुप नंबर 13 और ग्रुप नंबर 14 आप 11th क्लास में पढ़ लेते हो। ग्रुप नंबर 15 से लेके 18 तक आप 12th में पढ़ते हो। एंड बेटा वो मेजरली इंपॉर्टेंट है, ज्यादा सवाल इसी से पूछे जाते हैं और काफी पूछे जाते हैं। ऐसा कोई पेपर बन ही नहीं सकता कॉम्पिटिटिव एग्जाम का जिसमें इनमें से सवाल ना आया हो, जिनमें इनमें से सवाल ना आया हो। समझ रहे हो मेरी बात? पक्का ना? ठीक है साहब। अगर मैं पी ब्लॉक वालों का एक जनरल कॉन्फ़िगरेशन बोलूं कि पी ब्लॉक वाले ELEMENTS का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो सकता है, तो बेटा जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इनका होता है ये N S two N P one two six, N S two N P one two six, क्योंकि पी सबशेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? 6 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, राइट। तो ठीक है जी, अगर हम बात करेंगे यहां पे तो आपका जो ग्रुप 13 होता है इसको आप बोलते हो बोरॉन फैमिली। इसको आप क्या बोलते हो? बोरॉन फैमिली। और बोरॉन फैमिली का अगर आप जनरल कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो वो हो जाएगा N S two N P one. ठीक है, ग्रुप नंबर 14 जो होता है आपका, इसको आप बोलते हो कार्बन फैमिली।
इसे हम क्या कहते हैं? कार्बन फैमिली। और इसका जनरल कॉन्फ़िगरेशन हो जाता है NS2 NP2, ठीक है। Then you have your group number 15, जिसको आप बोलते हैं नाइट्रोजन फैमिली। बेटा ये फैमिलीज के नाम हमने क्या किए हैं, जो ग्रुप का पहला मेंबर होता है ना, जो ग्रुप का पहला एलिमेंट होता है, उसी के आधार पे उनके नाम रख दिए हैं, राइट। ये बोरॉन से शुरू होता है तो बोरॉन फैमिली, ये कार्बन से शुरू होता है तो कार्बन फैमिली, ये नाइट्रोजन से शुरू होता था तो नाइट्रोजन फैमिली, ठीक है जी। यहां कॉन्फ़िगरेशन होता है NS2 NP3। बेटा ध्यान दीजिएगा, ये कॉन्फ़िगरेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है बेटा? हम बात करते हैं हाफ फिल्ड और full filled configurations are really really very stable. सही बात है, हाफ फिल्ड और फुल फिल्ड कॉन्फ़िगरेशंस आपके बहुत स्टेबल होते हैं, और अगर वो बहुत स्टेबल होते हैं तो यहां देखिए ना, पी में मैक्सिमम 6 इलेक्ट्रॉन आ सकते थे, यहां कितने आए हैं? 3 इलेक्ट्रॉन, मतलब पी सबशेल कैसा है यहां पे? हाफ फिल्ड। तो ये कॉन्फ़िगरेशन काफी स्टेबल है। कैसा है? काफी स्टेबल। जब आप पीरियोडिक प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं तो इसी के आधार पे आप आयनाइजेशन एनर्जी, आप इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के ऑर्डर्स बनाते हैं, राइट, स्पेशली आयनाइजेशन एनर्जी का। ठीक है साहब, ओके। ग्रुप नंबर 16, ग्रुप नंबर 16 आपका होता है ऑक्सीजन फैमिली। ग्रुप नंबर 16 आपका हो जाता है ऑक्सीजन फैमिली, और कॉन्फ़िगरेशन तो तुम समझ ही गए होगे, NS2 NP4। Group number 17 आपका होता है, अब सर इसको फ्लोरीन फैमिली क्यों नहीं बोलते? क्योंकि बेटा फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, उनको एक कॉमन कलेक्टिव नाम दिया जाता है जो काफी फेमस है इंडस्ट्री में, that is your halogen family. ठीक है जी, हैलोजन फैमिली। और हैलोजन फैमिली का जनरल कॉन्फ़िगरेशन होता है NS2 NP5। क्या होता है? NS2 NP5। और लास्टली आपका आता है ग्रुप नंबर 18, और ग्रुप नंबर 18 में आप क्या बोलते हो? आप बोलते हो नोबल गैसेस या फिर Inert गैसेस, ठीक है जी। और ये तो होती ही फुली फिल्ड है, NS2 NP6। बेटा इस पे भी अगर पूछने वाला सवाल बनाना चाहे तो इस पे भी बड़ा एक बेसिक सवाल बना सकता है। क्या बना सकता है? हर स्लाइड एक सवाल है आज हमारा, ठीक है, हर स्लाइड एक सवाल। नाइट्रोजन फैमिली जो है ना, इसको एक और नाम दिया जाता है, इसको बोला जाता है निक्टोजेंस, ठीक है। कुछ लोग इसको निकोजेंस भी प्रोनाउंस करते हैं, टी को साइलेंट रख के, कुछ लोग निक्टोजेंस भी बोलते हैं, दोनों ही ठीक है। निक्टोजेंस क्यों बोलते हैं इनको? क्योंकि नाइट्रोजन फैमिली के जो कंपाउंड होते हैं वो होते हैं पॉइजनस, और पॉइजनस के लिए वर्ड यूज होता है निक्टोजेंस, सही है। इसी तरीके से ऑक्सीजन फैमिली वालों को हम बोल देते हैं चैल्कोजेंस। क्या बोल देते हैं? चैल्कोजेंस। क्यों? क्योंकि ऑक्साइड के, ऑक्सीजन के और बहुत बनते हैं, ऑक्साइड्स के, सल्फाइड्स के, ठीक है। तो चैल्कोजेंस जो है ये किनको बोलते हैं? ओर प्रोड्यूसिंग वाले ELEMENTS को, जो ओर्स बहुत ज्यादा प्रोड्यूस करते हैं। अब ओर क्या होता है ये आप मेटलर्जी में पढ़ चुके हो, राइट। ये होते हैं आपके हैलोजेंस, हैलोजन सॉल्ट प्रोड्यूसिंग ज्यादा होते हैं, और ये आपकी नोबल गैसेस। सही बात है। चलो जी, हमें डिस्कशन शुरू करना है ग्रुप 15 से, जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है। देन ग्रुप 16, 17 एंड 18। ठीक है जी, चलो शुरू करें। हम शुरू करते हैं एक एक करके सारी इंपॉर्टेंट बातों को क्विकली रिवाइज करने के लिए। चलो जी, शुरू बातचीत करें। अगर हम, मैंने आपको बोला था कि मैं आपको ये चार ग्रुप्स पढ़ाऊंगा तो सही, बट इनको पढ़ने के लिए और सवालों का पैटर्न समझने के लिए मुझे कुछ चीजें बॉन्डिंग की आनी चाहिए। I know आपको बॉन्डिंग पहले से ही आता होगा, अच्छे से आता होगा, बट मैं मेरी सहूलियत के लिए जिन बच्चों ने पहले के लेक्चर नहीं देखे हैं या जिनको दिक्कत होती है, एक बार मैं डिस्कशन करना चाहूंगा। ठीक है, मुझे दो इंपॉर्टेंट चीजें बॉन्डिंग से उठानी है जो यहां पे डिस्कस करनी है, जो मैं शुरू करता हूं एक एक करके। पहली चीज Inert pair effect. पहली चीज क्या? Inert pair effect. और दूसरी चीज बेटा Hybridisation. दूसरी चीज क्या? Hybridisation. ठीक है साहब, देखना ध्यान से। अगर हम बातचीत शुरू करेंगे तो हम बोलेंगे Inert pair effect क्या होता है। यार Inert pair effect को यह बोला जाता है कि जैसे जैसे आप पीरियोडिक टेबल में डाउन द ग्रुप जाते हो, एस इलेक्ट्रॉन जो होते हैं ना, एस सबशेल वाले इलेक्ट्रॉन, उनका बॉन्डिंग में हिस्सा लेना प्रोहिबिट सा हो जाता है। They are quite reluctant to give their electrons या to partic-, make their electron participate in bonding. क्या बोला मैंने? Inert pair effect बेसिकली ये कहता है कि रिलक्टेंस, रिलक्टेंस वर्ड की बड़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, इंपॉर्टेंस है यहाँ पे। Reluctance of NS electron to take part in bonding, reluctance of NS electrons to take part in bonding. Bonding के अंदर एनएस सबशेल के जो इलेक्ट्रॉन है ये बॉन्डिंग में हिस्सा लेने के लिए क्या होते हैं? रिलक्टेंट होते हैं। ठीक है जी, अगर ये अपने इलेक्ट्रॉन नहीं देना चाहते बॉन्डिंग में हिस्सा लेने के लिए, तो फिर बेटा उस केस में अगर आप पी ब्लॉक वालों की बात करोगे तो आपके पी ब्लॉक के जनरल कॉन्फ़िगरेशन को अभी अभी हमने देखा है, एस और पी दोनों शामिल होते हैं, राइट। एस और पी दोनों शामिल होते हैं। अगर एस वाला बॉन्डिंग में हिस्सा लेने से मना कर देगा तो बॉन्ड बनाने के लिए सिर्फ कौन यूज करने पड़ेंगे? पी वाले यूज करने पड़ेंगे। सिर्फ कौन यूज करने पड़ेंगे? पी वाले। तो यस, जैसे जैसे आप डाउन द ग्रुप जाते हो हेवियर मेंबर्स में, या मैं बोलूं जो सबसे लास्ट वाले मेंबर्स होते हैं उनमें बेटा एस इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में हिस्सा लेने से मना कर देते हैं, तो सिर्फ पी वाले इलेक्ट्रॉन ही जा पाते हैं। एंड दैट्स द रीजन आप बोलते हो कि stability of lower oxidation state increases down the group. Stability of lower oxidation state increases down the group.
हमने बोला stability of lower oxidation state increases down the group. Sir example से समझाओ, ऐसे थ्योरी से तो फील नहीं आई है ना, तो फील दिलाते हैं आपको। देखो ध्यान से, अगर आप बात करें यहां पे लेट्स से नाइट्रोजन फैमिली की या बोरॉन फैमिली से शुरू करते हैं, ठीक है, बोरॉन फैमिली, तो यहां पे होता है बैंगन, आलू, गाजर, इंथेला। सर ये क्या बोल दिया? अरे भैया बोरॉन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम ये होते हैं आपके पास में, ठीक है जी। यहां जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? N S two N P one होता है, राइट। बेटा मुझे एक बात बताओ, अगर N S two N P one मेरा जनरल कॉन्फ़िगरेशन है तो मैं क्या बोल सकता हूं, मेरे मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन निकल सकते हैं? मैक्सिमम तो तीन इलेक्ट्रॉन निकल सकते हैं, क्योंकि एक पी का और दो एस के, है ना। अच्छा, कम से कम कितने इलेक्ट्रॉन निकल सकते हैं? अगर एस वाला बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए मना कर दे तो आप यहां पे मैक्सिमम अगर प्लस थ्री है तो उससे नीचे एक और स्टेट पे आ सकते हो प्लस वन। मैं ये नहीं कहूंगा ये मिनिमम है, बट प्लस थ्री के बाद में जो देखी जाती है वो है प्लस वन, सही है, ठीक है। तो हमने बोला कि अगर आपने एल्यूमिनियम की बात करी तो एल्यूमिनियम पे आप बोलोगे प्लस थ्री ही ज्यादा स्टेबल है प्लस वन से, ठीक है। अगर आप इंडियम की बात करोगे तो यहां भी जनरली प्लस थ्री ही ज्यादा स्टेबल है प्लस वन से। बट यदि आप थैलियम पे चले गए, यदि आप थैलियम पे चले गए तो थैलियम पे बेटा प्लस वन ज्यादा स्टेबल होता है प्लस थ्री से। कौन ज्यादा स्टेबल होता है? प्लस वन ज्यादा स्टेबल होता है प्लस थ्री से। क्यों? क्योंकि बेटा जब नीचे आते हैं तो एस के इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में हिस्सा लेने से मना कर देते हैं और लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा स्टेबल हो जाती है हायर ऑक्सीडेशन स्टेट से। प्लस थ्री उसकी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट है, प्लस वन उसकी कंपैरेटिवली लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट है, बट ये ज्यादा स्टेबल हो जाती है। सही है, ठीक है साहब। अगर यही चीज आप लगाओगे कार्बन फैमिली में, लेट्स से अगर आप यही चीज कार्बन फैमिली में लगाते हो तो लास्ट एलिमेंट है लेड, तो लेड, ठीक है जी, कार्बन का जनरल कॉन्फ़िगरेशन है N S two N P two, तो बेटा मैक्सिमम तो कितने इलेक्ट्रॉन निकल सकते हैं? प्लस फोर, और उससे अगर लोअर स्टेट में आना हो तो प्लस टू, क्योंकि एस वाला अगर मना कर देगा तो पी के दो इलेक्ट्रॉन ही रह जाएंगे, ठीक है जी। तो अब एक बात बताओ, अगर आपने एस एन की बात करी, लेट्स से टिन की, ठीक है, टिन की, तो टिन में तो आप बोलोगे भाई प्लस फोर ही स्टेबल होता है प्लस टू से, और इसके ऊपर वाले मेंबर्स में भी, जर्मेनियम में भी, सिलिकॉन में भी, सब जगह। बट अगर आपने लेड की बात करी तो लेड में बेटा प्लस टू ज्यादा स्टेबल होता है प्लस फोर से। कारण inert pair effect, lower oxidation state ज्यादा स्टेबल होती है, ठीक है। यही बात, यही बात हम फिर से यूज करते हैं नाइट्रोजन फैमिली के लिए। नाइट्रोजन फैमिली में होता है N S two N P three general configuration.
राइट। ठीक है जी, मैक्सिमम तो हो गया प्लस पांच, पी के तीन और एस के दो। इससे कम क्या हो सकता है? प्लस थ्री। कैसे भाई? एस वाला मना कर देगा आने से, पी में तीन इलेक्ट्रॉन ही रह गए। ठीक है जी, अगर यहां बात करनी है तो हम बोलेंगे अगर आपने बिस्मथ की बात करी तो बिस्मथ में प्लस थ्री ज्यादा स्टेबल होगा प्लस फाइव से, बट यदि आपने लेट से Phosphorous की बात करी तो Phosphorous में तो प्लस फाइव ही ज्यादा स्टेबल होगा प्लस थ्री से। क्यों? क्योंकि लोअर मेंबर्स के अंदर जब आप डाउन द ग्रुप आते हो, ठीक है, नीचे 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 जैसे आते हो, तो लोअर मेंबर में तो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट ही ज्यादा स्टेबल है, पर हैवी मेंबर्स के अंदर lower oxidation state heavy high oxidation state से ज्यादा स्टेबल है। Reason inert pair effect. ठीक है साहब, समझ आई ये वाली बात अच्छे से, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है? ओके जी, ये था आपका inert pair effect. क्या कहता है कि एस इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में हिस्सा लेने से मना कर देते हैं, जिस वजह से लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा स्टेबल हो जाती है, है ना। तो ये कारण होता है इनकी स्टेबिलिटी का। ये ऑर्डर्स आपको पता होने चाहिए, ये काम आते हैं। सही है, इसको यूज करूंगा मैं आगे। चलो जी, inert pair effect तो आपको बता दिया। अब अगर हम बात करें Hybridisation की, तो यार देखो Hybridisation सबको पता है, इंटरमिक्सिंग ऑफ ऑर्बिटल्स होते हैं, कंपेरेबल एनर्जीज वाले ऑर्बिटल मिक्स हो जाते हैं, sp, sp2, sp3, sp3d, sp3d2, sp3d3, dsp2, इस तरीके के Hybridisation दे देते हैं। मुझे आपको क्या सिखाना है, एक तो Hybridisation निकालना कैसे होता है, ठीक है, और एक मुझे बताना है उससे स्ट्रक्चर्स कैसे बनते हैं, क्योंकि बेटा पी ब्लॉक में ग्रुप 17 और 18 से मैक्सिमम सवाल स्ट्रक्चर्स के आते हैं। XeF2, XeF4, XeOF4, XeO2F2, XeF6, IF7, ClF3, BrF5, इन सबके स्ट्रक्चर्स पूछ चुका है वो एग्जाम में। आप पेपर्स उठा के देख लो पुराने। ठीक है साहब, तो हम डिस्कस करते हैं कि वो चीज हम कैसे करेंगे। तो Hybridisation अगर निकालना हो तो बेटा देखो, ऑर्गेनिक के हिसाब से तो आप ऐसे बोलते हो कि Hybridisation कैसे कैलकुलेट किया जाता है, it is sum of number of sigma bonds plus number of lone pairs. जिस भी एटम पे Hybridisation निकालना है उसने कितने सिग्मा बॉन्ड बनाए हुए हैं प्लस कितने लोन पेयर हैं, वो काउंट कर लो, आपका काम चल जाएगा। ठीक है जी, हम एक और मेथड यूज करते हैं। क्या मेथड होता है वो? स्टेरिक नंबर मेथड। क्या होता है मेथड? स्टेरिक नंबर मेथड। ठीक है, स्टेरिक नंबर मेथड को जो स्टेरिक नंबर होता है उसको मैं एक्स मान रहा हूं, लेट से जो स्टेरिक नंबर है उसको मैं क्या मान रहा हूं, एक्स मान रहा हूं। कैसे निकलेगा? एक्स की वैल्यू हो जाएगी half S plus V minus Q, ये फॉर्मूला आना चाहिए आपको। एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? Half S plus V minus Q. ठीक है बेटा, इनका मतलब समझ में आना चाहिए आपको बड़े अच्छे से। आइए डिस्कस करें। एस का मतलब क्या होता है? एस का मतलब होता है number of monovalent surrounding atoms.
S का मतलब होता है number of monovalent surrounding atoms. ध्यान से देखिएगा, मोनोवेलेंट सराउंडिंग एटम। बेटा मोनोवेलेंट क्या होता है? जिसकी वैलेंसी वन होती है, सिर्फ वही काउंट होते हैं यहाँ पे। जैसे कि Cl माइनस हो गया, ठीक है, O माइनस टू नहीं होगा, F माइनस हो गया, ठीक है। तो ऑक्साइड, सल्फाइड, इस तरीके की चीजें आप काउंट नहीं करोगे क्योंकि वो डाइवेलेंट है, या ट्राइवेलेंट वाली भी काउंट नहीं करोगे, बट मोनोवेलेंट वाली कर लोगे, सही है। तो S का मतलब हो गया number of monovalent surrounding atom, उन्हें हम काउंट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल एक बार बाकी भी समझ लेते हैं, फिर एक साथ एग्जाम्पल देखते हैं। V, V होता है number of valence electrons on central atom. जिस एटम का आप Hybridisation निकालते हैं सेंट्रल एटम का, उसके कितने वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन है, दैट इज वी, ठीक है। उसके वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, दैट इज वी। और लास्टली, लास्टली आपके पास आता है क्यू। क्यू का मतलब होता है बेटा चार्ज, और चार्ज आप कैसे लिखते हो, विद साइन। अगर चार्ज है तो आप लिख देंगे, नहीं है तो आप उसको क्या कर देंगे, जीरो, ठीक है। पर अगर प्लस फोर है तो एज इट इज लिखेंगे प्लस फोर, अगर माइनस टू है तो एज इट इज लिखेंगे माइनस टू, आपको विद साइन लिखना होगा, सही है जी, ठीक है साहब। तो यहां से आपका स्टेरिक नंबर निकलता है, उसके लिए जो तीन चीजें यूज होती हैं वो ये यूज होती हैं। एग्जाम्पल देखिएगा आप, एग्जाम्पल जैसे मैंने पहला एग्जाम्पल लिया सी एच फोर, या चलो अच्छा एग्जाम्पल ही ले लेते हैं एक्स सी एफ फोर। बेटा अगर एक्स सी एफ फोर मैंने लिया, अब यहां पे मुझे एक्सी पे Hybridisation निकालना है, क्या करना है, एक्सी पे Hybridisation, ठीक है साहब। तो या तो आपको स्ट्रक्चर पता है तो आप ऐसे कर लो, वो नहीं पता तो ये फंडा हमेशा लगेगा। कैसे लगेगा, स्टेरिक नंबर निकाल लेते हैं। स्टेरिक नंबर क्या होगा, हाफ, ठीक है, सराउंडिंग एटम कितने हैं, चार, क्यों, क्योंकि फ्लोरीन होता है मोनोवेलेंट, तो चारों के चारों काउंट हो जाएंगे। अच्छा, जीनॉन के वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, आठ। भाई इनर्ट गैस है, कहने की जरूरत ही नहीं है। क्या इस स्पीशी पे कोई चार्ज दिखाई दे रहा है? क्या इस स्पीशी पे कोई चार्ज दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा है, तो ये वैल्यू कितनी हो गई, जीरो। तो बेटा आठ और चार बारह, बारह बाय दो हो गया छह, ये आ गया स्टेरिक नंबर। सर ये तो स्टेरिक नंबर आया, Hybridisation कैसे पता चलेगा इससे आखिर? तो बेटा इस स्टेरिक नंबर से ही Hybridisation निकालना होता है। कैसे निकालना होता है, ध्यान से सुने। ये जो x की वैल्यू आएगी ना, इससे तुम्हें Hybridisation पता चलेगा। कैसे पता चलेगा, देखिएगा ध्यान से। अगर x की वैल्यू आती है दो तो Hybridisation है sp, मिनिमम पे इतना हो सकता है। अगर x की वैल्यू आई तीन तो अब s तो बढ़ते नहीं है, p ही बढ़ता है, तो p कितने हो जाएंगे अब दो, टोटल तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल हो गए, एक s और दो p, तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल, ठीक है। अगर चार आया तो sp3, अगर पांच आया तो क्या sp4 कर दूंगा क्या? बेटा नहीं, एक s होता है, तीन p के ऑर्बिटल होते हैं और उसके बाद कौन शुरू हो जाते हैं? D वाले शुरू हो जाते हैं, राइट। P चार नहीं होते हैं, P के ऑर्बिटल कितने होते हैं? तीन। क्वांटम नंबर्स याद कर लो जल्दी से, है ना। तो sp4 नहीं होगा ये, ये हो जाएगा आपका sp3d, ठीक है, इन जनरल। ओके, अगर सिक्स हुआ तो हो जाएगा sp3d2 और अगर सेवन हुआ तो sp3d3। Clear है? बहुत सारे बच्चे सोचेंगे सर sp3 क्यों, dsp2 भी तो हो सकता है, बट बेटा dsp2 तो हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के टाइम पे डील करते हैं ना, वो अलग से टॉपिक में डील हो जाएगा। इन जनरल Hybridisation ऐसे ही निकालते हैं हम, राइट। ठीक है जी, अगर ये हो गया तो अब एक बात बताओ, यहां x की वैल्यू क्या आ रही थी? सिक्स। अगर x की वैल्यू आ रही थी सिक्स तो Hybridisation क्या होगा? sp3d2। Hybridisation क्या हो जाएगा इधर? sp3d2। ठीक है साहब, चलो और एग्जाम्पल करते हैं, फिर इनकी शेप्स देखेंगे, फिर हम चैप्टर में घुसेंगे, क्योंकि ये मैंने तुम्हें ऐसी बात बता दी है जिससे तुम्हारा आगे का मैक्सिमम काम हो जाएगा, स्ट्रक्चर वाले तुम सारे सवाल कर पाओगे। ठीक है साहब। अच्छा, अगर मैंने तुम्हें एग्जाम्पल दिया ये XeO3, XeO3, फटाफट वीडियो पॉज करके ट्राई करके देखना, मैं भी बताता हूं। यहां पे हम लोग क्या करेंगे, स्टेरिक नंबर निकालेंगे, X की वैल्यू क्या होती है? हाफ। अब इस बार सराउंडिंग एटम क्या रखूं? थ्री। बेटा नहीं आएगा थ्री, क्यों? क्योंकि सारे के सारे ऑक्सीजन है और ऑक्सीजन कैसा होता है? डायवैलेंट। अगर ऑक्सीजन होता है डायवैलेंट तो सराउंडिंग एटम में तो मोनोवैलेंट ही काउंट होते हैं, तो ये तो जीरो ही होगा। अच्छा, जीनॉन के वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन? आठ, और चार्ज तो कोई दिख नहीं रहा मुझे, तो जीरो। बेटा ये वैल्यू क्या आ गई? एट बाई टू, यानी कि फोर, यानी कि वैल्यू क्या हो जाएगी? sp3। Hybridisation आ गया sp3। ठीक है साहब। अच्छा एक एग्जांपल और देख लो आखिरी, XeO2F2, XeO2F2, क्या करेंगे यहां पे? सराउंडिंग एटम कितने लेंगे आप? चार। बेटा चार नहीं, दो, क्योंकि हमें सिर्फ कौन से काउंट करने होते हैं? मोनोवैलेंट। ऑक्सीजन तो डाइवैलेंट होता है, फ्लोरीन कैसा होता है? मोनोवैलेंट होता है, फ्लोरीन काउंट होगा बस, तो एस की वैल्यू सिर्फ टू होगी। तो बेटा हर चीज जो दिख रही है जरूरी नहीं है वो वैसी हो, आपको थोड़ा सा सतर्क रहना पड़ेगा, ठीक है। हैंडल विद केयर है फॉर्मूला, ठीक है साहब। तो चलो एस तो टू आ गया, वैलेंस शेल में तो कोई बात ही नहीं है भैया, आठ, और चार्ज हो गया जीरो, ठीक है साहब। तो वैल्यू क्या आ गई? आठ और दो दस, दस बाय दो पांच, क्या आ गया? sp3d। Hybridisation निकालना समझ में आया क्या? अब बेटा Hybridisation निकालना समझ आ गया तो अब डायग्राम भी बनाना आ जाएगा इनका। सिर्फ डायग्राम बेटा ज्योमेट्री या स्ट्रक्चर बनाना आ जाएगा, राइट। ठीक है जी, कैसे बनाते हैं देखो ध्यान से। ये जो तुमने सारे Hybridisation निकले हैं, लिखे हैं यहाँ पे, इनके करस्पॉन्डिंग स्टैंडर्ड शेप्स भी तो होती हैं। इनके करस्पॉन्डिंग क्या होती है? स्टैंडर्ड शेप्स। क्या क्या? एसपी के लिए आप बोलते हो लीनियर, sp2 के लिए आप बोलते हो ट्राइगोनल प्लेनर, sp3 के लिए आप बोलते हो टेट्राहेड्रल। अच्छा, sp3d के लिए आप क्या बोलते हो? ट्राइगोनल बायपिरामिडल। अच्छा, sp3d2 के लिए क्या बोलते हैं? ऑक्टाहेड्रल। और sp3d3 के लिए क्या लिखते हैं? पेंटागोनल बायपिरामिडल। ठीक है साहब। अच्छा, अब एक बात बताओ, अब एक बात बताओ जरा मुझे, यहां पे Hybridisation आया sp3d2, ठीक है, मतलब इसकी शेप कैसी होनी चाहिए? ऑक्टाहेड्रल होनी चाहिए। फॉर्मूला क्या है? XeF4। अगर मैं तुम्हें कहूं इसकी शेप बना के दिखाओ मुझे, XeF4 कैसे बना दोगे बताओ भाई? अगर मैं कहूं मुझे XeF4 बना के दिखाओ, कैसे बना दोगे? तो बेटा कुछ नहीं करना, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री बनाओ और एटम्स को लगाओ, दैट्स इट। ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री बनाओ और एटम्स को लगाओ। XC है, ऑक्टाहेड्रल कैसा होगा? ऐसा होगा। बोर्ड पे तो हम ऐसा ही बना पाएंगे बेटा। ऑक्टाहेड्रल का मतलब छह बॉन्डिंग साइट्स, राइट? ऑक्टाहेड्रल में क्या होता है? sp3d2 मतलब छह ऑर्बिटल है, मतलब छह बॉन्डिंग साइट्स। ट्राइगोनल बाइपिरामिडल sp3d मतलब पांच ऑर्बिटल है, मतलब पांच बॉन्डिंग साइट्स। sp3 चार बॉन्डिंग साइट्स, sp3d3 सात बॉन्डिंग साइट्स। अब बेटा बॉन्डिंग साइट्स तो यहां पे है छह, Hybridisation से पता चल गया, बट एटम लगाने के लिए सिर्फ कितने हैं? चार। एक्सी के साथ चार ही तो फ्लोरीन लगाने हैं, तो बची हुई जो दो जगह खाली रह जाएंगी वो क्या होगा? तो बेटा यही अंदेशा है कि तुम्हारी ज्योमेट्री ऑक्टाहेड्रल जरूर है, बट अगर आप यहां पे शेप की बात करेंगे, यहां पे ज्योमेट्री लिख लो, कंफ्यूजन नहीं होगा, ये स्टैंडर्ड ज्योमेट्रीज हैं, ये शेप के बराबर हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती हैं। हमने क्या बोला, तुम्हें चार फ्लोरीन लगाने हैं, जगह है छह, तो चार जगह तो फ्लोरीन लगा दोगे, बची हुई दो जगह क्या लगाने पड़ेंगे? लोन पेयर लगाने पड़ेंगे। और लोन पेयर आप ऐसे लगाते हो कि उनके बीच में रिपल्शन कैसा हो? मिनिमम। ये बॉन्डिंग से आता है हमको, ठीक है जी। तो अब एक बात बताओ, एक लोन पेयर मैं यहां लगा देता हूं और एक लोन पेयर यहां लगा देता हूं, भाई ऑपोजिट है 180 डिग्री, इससे ज्यादा दूर तो मैं इनको रख नहीं सकता। बची हुई चार जगहों पर मैंने क्या लगा दिया? फ्लोरीन। देखो लगा दिया। ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री में मैंने स्ट्रक्चर अरेंज तो कर दिया, पर अगर आपसे कोई इसकी शेप पूछेगा, आपसे कोई कहेगा ज्योमेट्री क्या है? ऑक्टाहेड्रल, क्योंकि sp3d2 Hybridisation है। अगर आपसे कोई कहे इसकी शेप क्या है, तो बेटा जब भी किसी चीज की शेप निकालनी होती है ना, हम लोन पेयर को छुपा देते हैं, बाकी चीज को देख लेते हैं। अगर आपने लोन पेयर को छुपा दिया, सिर्फ इतनी सी बात को नोटिस किया, तो ये इतनी सी बात क्या है? इतनी सी चीज है आपकी स्क्वायर प्लेनर। ये चीज इतनी सी क्या है? Square planar, that's it. तो शेप क्या हो जाएगी XeF4 की? Square planar. क्लियर है? एक और बताता हूं, बाकी आप लोग ट्राई करके देखिएगा। हम चेक करते हैं XeO2F2। क्या चेक करते हैं? XeO2F2। आइए, अगर हमने एक और चेक किया, XeO2F2। ठीक है साहब, चलो आओ कैसे करेंगे इसको। Hybridisation हम निकाल चुके हैं। Hybridisation कितना आया था? sp3d। sp3d का मतलब हमें ट्राइगोनल बायपिरामिडल ज्योमेट्री में इसको अरेंज करना है। अच्छा, तो हमने कहा था सेंट्रल एटम बना देते हैं और ट्राइगोनल बायपिरामिडल ज्योमेट्री अरेंज कर देते हैं। ये आ गई ट्राइगोनल बायपिरामिडल। अब ध्यान से देखें, आपको दो ऑक्सीजन लगाने हैं और दो फ्लोरीन लगाने हैं, मतलब चार चीजें हैं लगाने के लिए। जगह कितनी है? पांच, यानी कि बची हुई एक जगह पे क्या आने वाला है बेटा? लोन पेयर आने वाला है। इतनी बात समझ आ गई। अब एक और सवाल आता है, ऑक्सीजन को कहां लगाएं और फ्लोरीन को कहां लगाएं? देखो लोन पेयर कहां होगा? लोन पेयर आपको पता है ना, ये तीनों आपकी इक्वेटोरियल पोजीशंस होती हैं और ये ऊपर नीचे वाली आपकी एक्सियल पोजीशन होती है। और लोन पेयर हमेशा इक्वेटोरियल पे रखा जाता है क्योंकि इक्वेटोरियल आपकी मिनिमम रिपल्शन साइट होती है, राइट। तो हमने बोला लोन पेयर यहां रख सकते हैं, यहां रख सकते हैं, यहां रख सकते हैं। अब कहां रखें ये भी सवाल है। और फ्लोरीन और ऑक्सीजन भी अरेंज करना है। तो बेटा ऑक्सीजन जो डबल बॉन्डेड वाली चीजें हैं, बेंड्स रूल ये कहता है उनको भी हमेशा इक्वेटोरियल पे रखोगे आप। तो बेटा एक ऑक्सीजन मैंने यहां लगा दिया, एक ऑक्सीजन मैंने यहां लगा दिया, एक फ्लोरीन यहां लग गया, एक फ्लोरीन यहां लग गया, बची हुई जगह पे क्या आ गया? Lone pair. अब आप कहोगे सर आपने दो ऑक्सीजन यहीं क्यों लगाए, एक यहां लगा देते, एक यहां लगा देते, बीच में एक लोन पेयर आ जाता। बेटा तो वो लोन पेयर सब जगह पे रिपल्शन करता ना, तो मुझे लोन पेयर को तो सबसे दूर रखना होता है मिनिमम रिपल्शन के लिए, तो लोन पेयर को यहां अलग से बिठा दिया, इनको यहां अलग से रखा। अब आपसे कोई कहे इसकी शेप क्या है, अगर आपसे कोई पूछे इसकी शेप क्या है तो ध्यान से देखें, इसकी शेप अगर आपसे कोई कहेगा तो इसकी शेप है बेटा सी सौ। इसकी शेप कैसी है भाई? सी सौ। ठीक है साहब, तो इस तरीके से आपको स्ट्रक्चर्स बनाने आ गए हैं। आप C L F three try कर सकते हैं, आप लोग ट्राई करके देखिएगा बी आर एफ फाइव, आप लोग ट्राई करके देखिएगा एस एफ फोर, आप लोग ट्राई करके देखिएगा एक्स सी एफ सिक्स, आप लोग ट्राई करके देखिएगा एस एफ सिक्स, आप लोग ट्राई करके देखिएगा सी एल एफ थ्री। ठीक है, ये स्ट्रक्चर अब आप लोग इस तरीके से ट्राई करके देख सकते हो, आपका सब जगह काम बन जाएगा। क्लियर है? पक्का? ऑल राइट, आपको Hybridisation निकालना आ गया, आपको Inert pair effect समझ में आ गया, आपको फंडे क्लियर है। आगे बात करें, बहुत बढ़िया। चलो तो बेटा अब हम शुरू करते हैं, आगाज करते हैं हमारी नाइट्रोजन फैमिली का। किसकी बात शुरू करते हैं हम लोग? नाइट्रोजन फैमिली की। एक एक करके डिस्कस करने हैं ना हमें सारे ग्रुप। सबसे पहले हमने बोला नाइट्रोजन फैमिली। अगर मैं नाइट्रोजन फैमिली से शुरू करने जा रहा हूं तो ELEMENTS कौन-कौन होते हैं? Nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth. ठीक है जी। जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? N H two N P three. सही है। अच्छा, अगर आपसे कोई कहे मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है तो वो तो है प्लस फाइव, है ना, दो इलेक्ट्रॉन इसके और तीन इलेक्ट्रॉन पी के। ठीक है, कोई कहे मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है तो बेटा मैक्सिमम में से अगर आठ माइनस कर दोगे तो मिनिमम आ जाएगी।
सही है, बहुत बढ़िया। अच्छा जी ठीक है, समझ में आ गई ये वाली बात भी। बेटा हम हर ग्रुप का, हर ग्रुप के फर्स्ट टू ELEMENTS को डिस्कस करते हैं। जब भी हमें पी ब्लॉक का डिस्कशन करना होता है तो हमारे सिलेबस में हर एलिमेंट के, हर ग्रुप के फर्स्ट टू ELEMENTS, नाइट्रोजन और Phosphorus. क्लियर है जी? बहुत अच्छी बात है। नाइट्रोजन डिस्कस करना है, Phosphorous डिस्कस करना है। Inert पेयर effect से तुम्हें यह पता है कि एसबी में प्लस फाइव प्लस थ्री से ज्यादा स्टेबल होगा, बट बिस्मथ में प्लस थ्री प्लस फाइव से ज्यादा स्टेबल होगा। अब बेटा एक बात मेरी ध्यान से सुनना, हर ग्रुप का जो पहला मेंबर होता है, चाहे ग्रुप 15 ले लो, चाहे 16 ले लो, चाहे 17 ले लो, चाहे 18 ले लो, ये ना अपने बचे हुए पूरे ग्रुप से काफी हटके बिहेव करता है। हर ग्रुप का जो पहला मेंबर होता है वो अपने बचे हुए ग्रुप से काफी हटके बिहेव करता है। क्यों? क्योंकि बेटा एक तो उसका साइज छोटा है, क्योंकि डाउन द ग्रुप जाने पे साइज बढ़ता है, ठीक है। एक डाउन द ग्रुप जाने पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, कम होती है, तो उसका साइज छोटा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है। सही बात है, साइज छोटा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है। एक और बात बेटा, यहां पे डी ऑर्बिटल नहीं है। क्या नहीं है? डी ऑर्बिटल नहीं है। क्यों भाई? नाइट्रोजन की बात करोगे तो एटॉमिक नंबर है seven, one S two, two S two, two P three. अब बेटा टू डी तो होता नहीं है, तो डी ऑर्बिटल तो है नहीं। जबकि अगर तुमने Phosphorous की बात करी तो ये होता है three S two, three P three, और भाई थ्री डी भी तो होता है, भले यहां वेकेंट है बट होता तो है, भले यहां पे वेकेंट है बट होता तो है, ठीक है। तो यहां डी ऑर्बिटल होने की वजह से ये चार से ज्यादा बॉन्ड बना सकता है, अपना ऑक्टेट एक्सपैंड कर सकता है, बट हर पहला मेंबर जो होता है उन सब में सेकंड पीरियड में ELEMENTS भरे जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन भरे जा रहे हैं, तो वहां पे डी ऑर्बिटल नहीं होता है, तो वो चार से ज्यादा बॉन्ड नहीं अफोर्ड कर सकते, वो तो अपना ऑक्टेट बनाएंगे और खुश रहेंगे। बट ये जो नीचे वाले ELEMENTS हैं ये चार से ज्यादा बॉन्ड बना सकते हैं, क्योंकि जरूरत पड़ी तो ये अपना डी ऑर्बिटल भी यूज कर लेंगे। सही बात है, ठीक है साहब। That is the reason, that is the reason आप बोलते हो why PCl5 exist, why PCl5 exist but NF5 does not. ठीक है जी, आपसे पूछा जाता है कि ऐसा क्यों है कि PCl5 exist करता है बट NF5 नहीं करता। बेटा इसलिए कि Phosphorous, देखो इन जनरल हर एलिमेंट ऑक्टेट पूरा करना चाहता है तो चार बॉन्ड बना के सब खुश हैं, बट Phosphorous और Phosphorous के आगे जितने भी ELEMENTS हैं इन सब पे वेकेंट डी ऑर्बिटल अवेलेबल है, इन सब पे वेकेंट डी ऑर्बिटल अवेलेबल है, और वेकेंट डी ऑर्बिटल होने की वजह से ये चार से ज्यादा बॉन्ड बनाना अफोर्ड कर सकते हैं, बट नाइट्रोजन पे डी ऑर्बिटल नहीं है तो वो चार से ज्यादा बॉन्ड नहीं बना सकता। तो NF5 इसलिए नहीं बनता क्योंकि वहां पे चार से ज्यादा बॉन्ड बनाने का प्रोविजन नहीं है, बट PCl5 इसलिए बनता है क्योंकि Phosphorous पे पांच बॉन्ड बनाने की क्षमता है। कैसे? डी ऑर्बिटल है उसके पास में।
सही बात है? तो हम बोलते हैं NF5 क्यों नहीं एग्जिस्ट करता? क्योंकि वेकेंट डी ऑर्बिटल नाइट्रोजन पे नहीं है। और बेटा इसी वजह से हर ग्रुप के पहले मेंबर के पास नहीं है, क्योंकि सब में सेकंड पीरियड में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं सेकंड शेल में। सही बात है? और क्योंकि उन पे डी ऑर्बिटल नहीं है तो अगर वो कभी पाई बॉन्ड बनाने की भी कोशिश करेंगे तो बेटा वो हमेशा पी पाई पी पाई बॉन्ड ही बना पाएंगे, कभी भी पी पाई डी पाई या डी पाई डी पाई नहीं बना पाएंगे, क्योंकि डी ऑर्बिटल है ही नहीं। अगर है ही नहीं तो काहे का बॉन्ड, कैसे बॉन्ड बन जाएगा? सही बात है, पक्का? एक और बात, एक और बात बेटा, अगर नाइट्रोजन के बारे में मैं बात करूं तो हम बोलते हैं ये जो बाकी सारे हैं ना, ये ऐसे बॉन्ड बना लेते हैं, P P single bond P, A S single bond A S, S B single bond S B, B I single bond B I, ये सब सिंगल बॉन्ड बना लेते हैं। बट नाइट्रोजन कभी भी एन सिंगल बॉन्ड एन नहीं बना पाता, नाइट्रोजन कभी भी एन सिंगल बॉन्ड एन नहीं बना पाता। कारण बेटा, कारण है एक तो इसका साइज बहुत छोटा है, और साइज बहुत छोटा है इसके साथ में अगर तुम एन सिंगल बॉन्ड एन को ऑब्जर्व करो तो ऑक्टेट पूरा करने के लिए क्या होगा, हर नाइट्रोजन पे तीन तो लोन पेयर होंगे और एक एक ये बॉन्ड पेयर होगा। अब अगर तुम जबरदस्ती यहां पे बॉन्ड बनाने की कोशिश कर रहे हो, ऐसा तुमने बनाने की कोशिश करी, तो नाइट्रोजन के छोटे साइज की वजह से एटम बड़े पास पास होंगे, और पास पास होने की वजह से ये जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स है ना, लोन पेयर, इनके बीच में दो नाइट्रोजन के लोन पेयर्स के बीच में भीषण रिपल्शन हो जाता है। क्या हो जाता है? भीषण रिपल्शन। और इस भीषण रिपल्शन की वजह से ये स्ट्रक्चर कभी भी स्टेबल नहीं रह पाता। तो नाइट्रोजन कभी भी एन सिंगल बॉन्ड एन नहीं बनाता, ये अपने आप को स्टेबल करने के लिए एन ट्रिपल बॉन्ड एन बनाता है। कारण क्योंकि छोटा साइज है और जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स हैं उनके बीच में बहुत भयंकर रिपल्शन आ जाता है। जबकि यहां से डी ऑर्बिटल आने लग गया है इनमें, इनका साइज बड़ा है, ये सिंगल बॉन्ड फिर भी हैंडल कर लेते हैं, नाइट्रोजन हैंडल नहीं कर पाता है। सही बात है, पक्का? इसलिए नाइट्रोजन हमेशा ट्रिपल बॉन्ड बना के रहता है। क्लियर है ना? ऑल राइट, ये बातें मुझे बेसिक बतानी थी। अब मैं इसकी कुछ खास खास बातें आपसे करता हूं। नाइट्रोजन के हाइड्राइड्स, नाइट्रोजन के जो हाइड्राइड्स होते हैं वो इंपॉर्टेंट है समझना। अगर मैं ग्रुप 15 के हाइड्राइड्स की बात करूं तो ग्रुप 15 के हाइड्राइड्स इस तरीके के होते हैं, इस फॉर्मूले के होते हैं, ई एच थ्री टाइप के, जैसे कि N H three, P H three, A S H three, S B H three, B I H three. ठीक है जी, ये इनके हाइड्राइड्स हैं। इन पे ना आपसे पूछा जाता है बेसिसिटी का ऑर्डर। बेसिसिटी बोले तो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर, मतलब लुईस बेस की स्ट्रेंथ का ऑर्डर। तो बेटा यहां पे आपको ऑर्डर बताना आना चाहिए। कैसे बता सकते हो आप ऑर्डर? आप ये बोलते हो कि भाई होता क्या है यहां पे, NH3 है, PH3 है, ASH3 है, SBH3 है और BiH3 है।
ठीक है, हम बेटा देखो, इसका मैं आपको एक्चुअल रीजन बताता हूं। आप लोगों ने ड्रैगो कंपाउंड्स के बारे में सुना होगा, है ना? क्या होते हैं ड्रैगो कंपाउंड्स? ड्रैगो कंपाउंड्स वो होते हैं जब सेंट्रल एटम थर्ड पीरियड या उससे नीचे का हो, जब सेंट्रल एटम थर्ड पीरियड या उससे नीचे का हो और सराउंडिंग एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 से कम हो। क्या बोला मैंने? लिख लेना फटाफट अपनी कॉपी में। जब सेंट्रल एटम थर्ड पीरियड या उससे नीचे का हो और सराउंडिंग एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 से कम हो, हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.1 होती है, 2.5 से कम है, तो ऐसे कंपाउंड्स के अंदर कभी भी Hybridisation संभव नहीं है। ऐसे कंपाउंड्स में Hybridisation संभव नहीं है, जबकि NH3 second period का है, इसमें Hybridisation संभव है। अगर इसमें Hybridisation संभव है तो यहां जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है वो कहां पे है? वो है sp3 hybrid orbital में। जबकि यहां जो लोन पेयर है, क्योंकि ये सारे के सारे ड्रैगो कंपाउंड्स हैं, इनमें Hybridisation होना संभव नहीं है, तो हम बोलते हैं कि ये सारे जो लोन पेयर्स हैं ये कहां पे रहते हैं? ये हाइब्रिड ऑर्बिटल में नहीं रहते हैं, क्योंकि Hybridisation होता ही नहीं है। ये कहां रहते हैं? प्योर एस ऑर्बिटल में रहते हैं। और बेटा अगर ये प्योर एस ऑर्बिटल में रहते हैं तो बेटा हमेशा एक लुईस बेस अच्छा वो होता है जो अपना इलेक्ट्रॉन पेयर इजीली डोनेट कर दे। लुईस एसिड वो होता है जो इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट कर ले, ठीक है। तो NH3 जो है, क्योंकि इसका लोन पेयर हाइब्रिड ऑर्बिटल में है तो ये सामने वाले को इजीली डोनेट कर सकता है, बट क्योंकि यहां पे आप बात करोगे तो प्योर एस ऑर्बिटल में है, तो एक तो एस ऑर्बिटल यूनिडायरेक्शनल है और जैसे जैसे नीचे जाओगे साइज बढ़ता जाएगा, डिफ्यूज होते जाते हैं ऑर्बिटल, तो इसके एस ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो डोनेशन के लिए अवेलेबल ही नहीं हो पाता। अगर डोनेशन के लिए अवेलेबल ही नहीं हो पाता तो बेटा काहे बात का लुईस बेस नहीं बन पाएगा ना अच्छा लुईस बेस। और जैसे जैसे साइज बढ़ता जाएगा ये चीज और कॉम्प्लेक्स होती जाएगी। अगर ये चीज और कॉम्प्लेक्स होती जाएगी तो आप बोलो NH3 के अंदर लोन पेयर इजीली दान किया जा सकता है, PH3 में मुश्किल है और नीचे जाते जाते और मुश्किल होता जा रहा है, तो लोन पेयर डोनेशन टेंडेंसी मुश्किल होती जा रही है, यानी कि लुईस बेस की टेंडेंसी भी क्या होती जा रही है, मुश्किल होती जा रही है। तो हम बोलेंगे आपका अच्छा लुईस बेस कौन होता है? NH3 सबसे अच्छा लुईस बेस, फिर PH3, फिर AsH3, फिर SbH3 और फिर BiH3। सही बात है, इसका लॉजिक इतना सही है कि लोन पेयर कौन अपना इजीली दान कर देगा, उसकी बेसिसिटी ज्यादा होगी। यहां हाइब्रिड ऑर्बिटल है तो लोन पेयर दान हो जाता है, यहां नहीं हो पाता क्योंकि ड्रैगो कंपाउंड्स हैं। ड्रैगो कंपाउंड्स कौन होते हैं मैंने आपको बता दिया, सही है। उनमें Hybridisation नहीं होता, उनमें प्योर ऑर्बिटल में रहता है। इनफैक्ट यहां बॉन्डिंग भी हाइब्रिड ऑर्बिटल के थ्रू नहीं होती है, यहां प्योर पी ऑर्बिटल के थ्रू होती है। अब कभी आपसे एग्जाम में सवाल पूछा कि PH3 पे Hybridisation बताओ, तो आपने क्या करा, स्टेरिक नंबर मेथड सर ने सिखाया था, कैलकुलेशन कर दी, sp3 answer आ गया, टिक करके आ गए। नहीं, इनमें Hybridisation होता ही नहीं है, Hybridisation संभव ही नहीं है। सही बात है, क्लियर है? ठीक है साहब, तो ये बात हो गई आपकी बेसिसिटी की, क्लियर है ना? बहुत बढ़िया, ओके जी। अब बेटा नाइट्रोजन, आपको ध्यान होगा हाइड्रोजन बॉन्डिंग नाम का एक फंडा होता है।
और हम बोलते हैं फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, इन तीन के पास एक खास प्रोविजन होता है कि ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर सकते हैं। तो बेटा नाइट्रोजन है ना, तो नाइट्रोजन NH3 में हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर सकता है, इस वजह से इसका melting point, boiling point comparatively अपने ग्रुप से हाई होता है। सही बात है, क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट हाइड्रोजन बॉन्डिंग पे डिपेंड करता है। बट हाँ, SbH3 के आगे ये हार जाता है क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट वैंडरवॉल फोर्सेस पे भी डिपेंड करता है, आपने बॉन्डिंग में पढ़ा होगा। और वैंडरवॉल फोर्सेस क्या होते हैं, मोलर मास पे डिपेंड करते हैं। क्योंकि इसका मोलर मास बहुत ज्यादा है, इसमें वैंडरवॉल फोर्सेस बहुत स्ट्रांग है, तो वहाँ हाइड्रोजन बॉन्डिंग हार जाता है, अदरवाइज NH3 ज्यादा अच्छा रहता है। ये यहाँ पे लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं। ठीक है साहब, क्लियर है? ओके जी, मुझे बेसिसिटी बताना था आपको, ये लॉजिक आपको किताबों में नहीं मिलेगा बहुत अच्छे से लिखा हुआ, तो इस चीज को ध्यान से समझ लीजिएगा। बहुत बढ़िया, आगे बात करते हैं। अगर हम आगे बात करते हैं तो अब बात करनी है हमें preparation of properties of elements की। मैंने सिर्फ हाइड्राइड ही बताए हैं, ऑक्साइड्स क्यों नहीं बताए, हेलाइड्स क्यों नहीं बताए, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट नहीं है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंटली हाइड्राइड से आता है, वो आपको मैंने समझा दिया। अब हमें बात करनी है कुछ ELEMENTS की प्रॉपर्टीज की, प्रेपरेशन की। हमें क्या-क्या डील करना है? हमें डील करना है नाइट्रोजन प्रेपरेशन और प्रॉपर्टीज, हमें डील करना है Ammonia प्रेपरेशन और प्रॉपर्टीज, हमें डील करना है नाइट्रिक एसिड प्रेपरेशन और प्रॉपर्टीज। ठीक है, कहीं पे प्रेपरेशन इंपॉर्टेंट है तो वो मैं बताऊँगा, जहाँ नहीं है वहाँ प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट है वो मैं समझाऊँगा। ठीक है, सुनते जाओ मेरी बातों को ध्यान से। अगर हम सबसे पहले नाइट्रोजन से शुरू करते हैं तो बेटा डाई नाइट्रोजन फॉर्मूला क्या होता है, N2, structure क्या होता है, N triple bond N। इसको बनाने का इंडस्ट्रियल मेथड है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। ठीक है, बट हमसे सवाल इंपॉर्टेंटली किससे पूछता है NEET वाला, लैब प्रिपरेशन पे। किस पे पूछता है, लेबोरेटरी प्रिपरेशन पे। क्या होती है लेबोरेटरी प्रिपरेशन, ध्यान से देखें बेटा। पहला मेथड होता है आप अमोनियम नाइट्राइट ले लो, NH4NO2, इसको हीट करो। जब अमोनियम नाइट्राइट बनाने का तरीका यहाँ पे दिया हुआ है, बट ये स्टेप इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप समझ भी सकते हो आयन एक्सचेंज रिएक्शन है, इसके कैटायन को इसके एनायन से जोड़ दो, इसके कैटायन को इसके एनायन से जोड़ दो, अमोनियम नाइट्राइट बना। इंपॉर्टेंट ये है, इसको जब हीट करते हो ना तो नाइट्रोजन गैस निकलती है और वाटर बनता है। और एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये अमोनियम डाइक्रोमेट, इसको जब हीट करते हो ना अमोनियम डाइक्रोमेट को, तो नाइट्रोजन गैस निकलती है, वाटर निकलता है और Cr2O3 निकलता है। ये दो प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। अब सर आपने तो कहा था आप रटवाओगे नहीं, आप तो रटवाने वाले पे ही आ गए, ऐसे पढ़ पढ़ के बोलना तो हमें भी आता है। तो भाई मेरी बात सुन तो सही, अभी खत्म थोड़ी कर दी मैंने बातचीत, अभी तो बताए हैं तुम्हें दो मेथड्स होते हैं, इनको याद करने की ट्रिक समझते हैं ताकि आज के बाद नाइट्रोजन की प्रिपरेशन याद करना हमारे लिए मुश्किल ना हो बिल्कुल भी। ध्यान से सुनिएगा, मैंने बोला NH4NO2 heat करना है, क्या प्रोडक्ट बनेगा? मैंने बोला NH4NO3 हीट करना है, क्या प्रोडक्ट बनेगा? मैंने बोला NH4 whole twice Cr2O7 ammonium dichromate, heat करना है, क्या प्रोडक्ट बनेगा? सही है, ठीक है जी। बेटा एक पिक्चर देखी होगी आप लोगों ने, नाम तो मुझे याद नहीं आ रहा, उस पिक्चर का बड़ा फेमस डायलॉग है, अपने को क्या करना है, अपने को तो बस पानी निकालना है। तो अपन भी आज क्या करने वाले हैं, इन सब में से बस पानी निकालने वाले हैं। सब में से पानी निकाल दो, बचा हुआ काम तुम्हारा अपने आप हो जाएगा। सही बात है, सब में से पानी निकालते हैं। आइए एक एक करके, अपन को क्या करना है, बस अपने को तो बस पानी निकालना है। तो भैया ध्यान से देखें, NH4NO2, ठीक है जी, इसमें से जितना पानी निकाल सकते हो निकाल दो। सर क्या पानी के टैप खोल दूं क्या, यहाँ पे पानी बह जाएगा क्या? अरे नहीं बेटा, सुन तो सही, H2 होता है ना पानी। अगर इस फॉर्मूले को ध्यान से ऑब्जर्व करो तो ये N और N तो अलग मान लो एक बार, ये है H4 और ये है O2। मैं इसको लिख सकता हूं 2 टाइम्स वाटर, 2 मोल पानी बोल सकता हूं क्या? H4O2 बोल सकता हूं ना। अगर मैंने इसमें से 2 मोल पानी निकाल दिया तो बचेगा क्या? सिर्फ N2 ही तो बचेगा। लो भैया बन गया N2। आसान था, बस पानी निकालना है, बची हुई चीज प्रोडक्ट है। ठीक है जी, यहां पे आओ, यहां पे देखो, यहां पे H4 है और O3 है, मतलब अगर मैं यहां से 2 मोल पानी निकालूं तो बनेगा H4O2 बनेगा। O3 तो नहीं निकल पा रहा है, H4O2 बन रहा है, मतलब 2 तो मैंने पानी के मोल निकाल दिए, तो बचा हुआ क्या होगा, उसको कंबाइन कर दो, एक एन ये, एक एन ये और एक O भी तो बच गया, O2 ही तो निकला है, O3 था, तो क्या हो गया, 2 एन और एक O, मतलब प्रोडक्ट क्या हो गया, N2O, that's it. अपने को बस पानी निकालना है और कुछ नहीं करना है। यहां देख लो सर, यहां कैसे लगेगा, तो बेटा इसको आसान कर ले फॉर्मूले को, क्या लिखेगा इसको लिख दे ये N2 H8 Cr2O7, अपनी सहूलियत के लिए ये कर दिया मैंने। अब इसमें से पानी निकालते हैं, तो बेटा H से आइडिया लग जाता है कितना पानी निकल सकता है। H8 है, मैं 4 मोल पानी निकाल सकता हूं, H8O4 हो जाएगा। ठीक है जी, यहां से मैंने 4 मोल पानी निकाल दिया। अब हुआ क्या, 4 मोल पानी निकल गया। अब पिक्चर में बचा क्या क्या, पिक्चर में बचा तुम्हारे पास N2, ठीक है, पिक्चर में बचा तुम्हारे पास Cr2 और तुम्हारे पास बचा O3। देखो ये चीजें बच गई क्या, तो बस सिंपल सी बात है, क्रोमियम ऑक्साइड बना लेगा और नाइट्रोजन अलग रह जाएगा। तो ये हो गया N2, ये हो गया Cr2O3 और ये बन गया वाटर। अब ध्यान से देख लो रिएक्शंस, N2 Cr2O3 4 mole water, balance करके इक्वेशन मिल रही है भाई साहब तुम्हें। NH4NO2 से N2 और 2 मोल वाटर, पानी निकाल दिया, बन गया नाइट्रोजन। सही था, ये था लेबोरेटरी मेथड और इसको याद करने का तरीका। अपने को तो क्या करना है, अपने को तो बस पानी निकालना है, दैट्स इट, जीत जाएंगे भैया। सही है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये तो थी नाइट्रोजन की प्रिपरेशन। अब हम बात करते हैं नाइट्रोजन बनाने का एक और बड़ा इंपॉर्टेंट तरीका, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, that is very pure nitrogen बनाने का तरीका। इसे हम बोलते हैं एजाइड प्रोसेस।
इसे हम क्या बोलते हैं? एजाइड प्रोसेस। बहुत प्योर नाइट्रोजन बनाना हो तो एजाइड से बनता है, सिंपल सी बात है। बेरियम का एजाइड है। एजाइड क्या होता है बेटा, ध्यान दीजिएगा, N three minus को एजाइड आयन बोलते हैं, ठीक है, और अगर नाइट्रोजन पे थ्री माइनस आता है तो इसको नाइट्राइड आयन बोलते हैं। ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे, N3 पे माइनस वन चार्ज है तो एजाइड आयन, और N पे थ्री माइनस चार्ज है तो नाइट्राइड आयन। यहां एजाइड है, ठीक है, तो एजाइड को हीट करोगे बेरियम अलग निकल जाएगा, नाइट्रोजन अलग। सोडियम एजाइड को हीट करोगे सोडियम अलग निकल जाएगा, नाइट्रोजन अलग। That's it. ये प्योर नाइट्रोजन बनाने का तरीका है, ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है साहब। ये नाइट्रोजन की प्रिपरेशन हो गई जिसपे इंपॉर्टेंट बातें पूछी जाती है। अब हम आते हैं Ammonia की प्रिपरेशन पे। Ammonia की प्रिपरेशन में आपको तीन बातें ध्यान रखनी है, तीन तरीके की प्रिपरेशन है। एक तो है आपका क्या, एक है आपका यूरिया का डिकॉम्पोजिशन। क्या है आपका? यूरिया का डिकॉम्पोजिशन। बेटा NH2CONH2 को बोलते हैं यूरिया। जब इसको मैं पानी में डालता हूं तो मेरा, मेरे पास बनता है अमोनियम कार्बोनेट। क्या बनता है? Ammonium carbonate. अब अमोनियम कार्बोनेट जो होता है ना, इसको आप ऐसे ध्यान रख सकते हो कैसे बना होगा, ये बनता है NH3 और H2CO3 से, ठीक है। अब ये जो H2CO3 होता है कार्बोनिक एसिड, ये उतना स्टेबल नहीं होता, ये हमेशा ब्रेक हो जाता है H2O और CO2 में। तो बेटा Ammonia अलग हो गया, H2O अलग हो गया, CO2 अलग हो गया, यही तो प्रोडक्ट है। सही बात है। आपका यूरिया का डिकॉम्पोजिशन आप करोगे तो अमोनियम कार्बोनेट बनेगा। Ammonia अलग कर लो, कार्बोनिक एसिड अलग कर लो। कार्बोनिक एसिड कभी स्टेबल नहीं होता, वाटर CO2 में टूट जाता है, वो टूट गया, that's it. Clear है? आसान था, ठीक है साहब। ये समझ में आ गया क्या? अगर ये समझ में आ गया तो अगला प्रोसेस तो वो है जो तुम बचपन से पढ़ते आ रहे हो, that is your Haber's process. क्या है तुम्हारा? Haber's process. N2 plus three H two gives two N H three. बेटा यही सबसे इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल तरीका है जिससे Ammonia बनाई जाती है, और ये एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, वो यहां से पता चल रहा है कि इसका जो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन है वो नेगेटिव है। क्वेश्चन क्या पूछेगा इस पे आपसे, या तो पूछ लेगा हेबर्स प्रोसेस बता दो, या बोलेगा कि बताओ मुझे Ammonia का यील्ड मैक्सिमाइज करना है, मतलब मैं चाहता हूं कि मेरी इंडस्ट्री में Ammonia ज्यादा से ज्यादा बने, तो मैं प्रेशर टेम्परेचर के साथ में कैसे खेलूं। तो बेटा प्रेशर टेम्परेचर के साथ अगर खेलना है तो उसके लिए आपके काम आता है केमिकल इक्विलिब्रियम का ली चैटलियर प्रिंसिपल। क्या काम आता है? ली चैटलियर्स प्रिंसिपल। क्या बोलता है Le Chatelier principle? Le Chatelier principle कहता है कि अगर फॉरवर्ड जाना है तो अब देखो फॉरवर्ड जाना है, प्रेशर के बारे में बात करनी है, तो प्रेशर घटाने पर वॉल्यूम बढ़ता है और प्रेशर बढ़ाने पर वॉल्यूम घटता है। क्यों? क्योंकि तुम्हारा प्रेशर और वॉल्यूम इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं।
अब ली चैटलियर प्रिंसिपल ये कहता है वॉल्यूम घटाओगे तो रिएक्शन उस दिशा में जाएगी जहां स्टोइकियोमेट्रिक मोल भी घट रहे होंगे, स्टोइकियोमेट्रिक गैसियस मोल भी घट रहे होंगे। ठीक है, हमें फॉरवर्ड ही तो जाना है, हमें NH3 का प्रोडक्शन बढ़ाना है ना, मतलब फॉरवर्ड जाना है। बेटा इधर स्टोइकियोमेट्री के चार मोल हैं, इधर स्टोइकियोमेट्री के दो मोल हैं, मतलब मुझे उस दिशा में जाना है जहां मोल घट रहे हो, और मोल घट रहे हो मतलब वॉल्यूम घटाना है, और वॉल्यूम घटाना है मतलब प्रेशर बढ़ाना है। मतलब, मतलब Ammonia की यील्ड मैक्सिमाइज करने का तरीका है हाई प्रेशर। सही बात है, हाई प्रेशर। और अगर एक्सोथर्मिक प्रोसेस है तो आपको पता है एक्सोथर्मिक प्रोसेस के अंदर अगर डेल एच नेगेटिव है तो एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस पे अगर फॉरवर्ड जाना है तो आपको टेम्परेचर क्या करना पड़ता है, कम करना पड़ता है। ठीक है जी, ये केमिकल इक्विलिब्रियम में पढ़ाया जाता है ली चैटलियर के अंदर, तो मैं बहुत डिटेल में नहीं जा रहा हूं। हमें यह समझ में आया कि high pressure and low temperature would be the favourable condition. High pressure कितना बेटा, लगभग 200 एटीएम के आसपास, और लो टेम्परेचर कितना, लगभग 700 केल्विन के आसपास। सर 700 केल्विन लो टेम्परेचर होता है बेटा, केमिस्ट्री में इंडस्ट्री की भाषा में होता है, वो दो दो हजार केल्विन तक पहुंच जाते हैं। ठीक है, तो high pressure and low temperature are the appropriate condition for the formation of ammonia. Preparation के दो फंडे बता दिए मैंने तुम्हें, एक बता दिया यूरिया वाला, एक बता दिया हेबर्स प्रोसेस वाला। एक और इंपॉर्टेंट फंडा होता है जिसे हम कहते हैं कैल्शियम साइनामाइड प्रोसेस। ठीक है, साइनामाइड प्रोसेस बोलते हैं। हम क्या करते हैं, कैल्शियम कार्बाइड लेते हैं और कैल्शियम कार्बाइड को नाइट्रोजन गैस से रिएक्ट करवाते हैं। कैल्शियम कार्बाइड लेते हैं, नाइट्रोजन गैस से रिएक्ट करवाते हैं। बेटा यहां जो प्रोडक्ट बनता है ना, ये इंपॉर्टेंट है, इस पे डायरेक्ट सवाल पूछ लिया जाता है। This is nitrolime, C A C N two plus C, ठीक है, C A C N two plus C, इसे कहते हैं नाइट्रोलिम। ये फर्टिलाइजर्स वगैरह में यूज होता है, ये फर्टिलाइजर्स वगैरह में बहुत अच्छे से यूज होता है। ठीक है, और ये जो तुम्हारा C A C N two बनता है इसे आप कहते हो कैल्शियम साइनामाइड। इसे आप क्या कहते हो, कैल्शियम साइनामाइड। अब आप इसका Hydrolysis करते हो, जब Hydrolysis करते हो तो Ammonia गैस निकल जाती है। एक ये भी फंडा है इंपॉर्टेंट जो काम आता है, बहुत ज्यादा सवाल नहीं पूछे गए बट पूछा जा सकता है। मेरे को ऐसा लगता है कि इस प्रोसेस से ज्यादा नाइट्रोलिम इंपॉर्टेंट होता है कि ये ग्रेफाइट और कैल्शियम साइनामाइड का मिक्सचर है जो फर्टिलाइजर्स में यूज होता है। ठीक है, और जब इसको हाइड्रोलाइज करते हैं तो Ammonia गैस निकल जाती है। Ammonia गैस की प्रिपरेशन बता दी, नाइट्रोजन की प्रिपरेशन बता दी जो बहुत इंपॉर्टेंट थी। अब हम बातचीत करते हैं हम लोग कि Ammonia की कुछ रिएक्शन है जो आपको पता होनी चाहिए। Ammonia की कुछ रिएक्शन है जो आपको पता होनी चाहिए। तो बेटा Ammonia की रिएक्शन विद हैलोजन्स, तो जैसे कि मैंने आपको बोला N H three plus C L two, ये एक रिएक्शन है। ठीक है, अब ये रिएक्शन दो तरीके से होती है, ये रिएक्शन दो तरीके से होती है। एक तरीका जब, जब आपका Ammonia एक्सेस में है, एक तरीका जब जब आपका Ammonia एक्सेस में है और एक तरीका जब जब आपका हैलोजन एक्सेस में है। ये जो रिएक्शन है Ammonia प्लस Cl2 वाली, ये दो तरीके से होती है। एक बार जब जब Ammonia एक्सेस में है और एक बार जब जब तुम्हारा क्लोरीन एक्सेस में है। तो होगा क्या, दोनों में अलग अलग प्रोडक्ट बनेंगे। जब Ammonia एक्सेस में है, जब Ammonia एक्सेस में है तो आप बोलते हो प्रोडक्ट है नाइट्रोजन और अमोनियम क्लोराइड। जब Ammonia एक्सेस में है तो आप बोलते हो प्रोडक्ट है नाइट्रोजन और अमोनियम क्लोराइड। जबकि अगर क्लोरीन एक्सेस में है तो क्लोरीन क्या करेगा, तीनों के तीनों हाइड्रोजन को आके रिप्लेस कर देगा और बन जाएगा NCl3। क्या बन जाएगा? NCl3। तो ये बात आप एक जगह पे लिख के रखें, अगर Ammonia एक्सेस में है तो प्रोडक्ट है नाइट्रोजन और अमोनियम क्लोराइड, पर अगर क्लोरीन एक्सेस में है तो प्रोडक्ट है NCl3 और HCl। ठीक है, Ammonia की हैलोजन्स के साथ रिएक्शन अगर आपको बोली गई है तो वो दो तरीके से करवाई जाती है, या तो आपका Ammonia एक्सेस में हो या आपका क्लोरीन एक्सेस में हो। ये एनसीईआरटी में नहीं है बट ये इंपॉर्टेंट है। अगर Ammonia एक्सेस में है तो Ammonia डोमिनेटिंग प्रोडक्ट बनेगा, अगर क्लोरीन एक्सेस में है तो क्लोरीन डोमिनेटिंग प्रोडक्ट बनेगा। सही है जी, ये भी एक नाइट्रोजन बनाने का तरीका हो गया। बहुत बढ़िया। ये रिएक्शन अगर समझ में आती है तो हम आ गए हैं Oxy acids of nitrogen पे। बेटा Oxy acids nitrogen के तीन होते हैं, HNO3, HNO2, H2N2O2। ठीक है, इसे हम कहते हैं नाइट्रिक एसिड, इसे हम कहते हैं नाइट्रस एसिड, इसे हम कहते हैं हाइपोनाइट्रस एसिड। ठीक है साहब, सबसे इंपॉर्टेंट जो आपके कोर्स में है वो है नाइट्रिक एसिड, और वो भी इसकी प्रॉपर्टीज कि भैया इसको कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में यूज करें या डाइल्यूट फॉर्म में यूज करें तो ये कैसे काम आएगा, क्योंकि बेटा ये अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। ये क्या होता है? अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। खुद को तो रिड्यूस कर लेगा बट सामने वाले को क्या कर देगा? ऑक्सीडाइज। कैसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ध्यान से देखो। यहां पे HNO3 में नाइट्रोजन पे ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? Oxidation state I am sure आपको निकालना आता होगा, तो आप बोलोगे नाइट्रोजन पे ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस फाइव। बेटा ग्रुप 15 की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट ही प्लस फाइव है। नाइट्रोजन अगर अपनी मैक्सिमम स्टेट में है तो ये इससे ऊपर तो जा नहीं सकता, तो ये खुद तो क्या होगा, हमेशा रिड्यूस ही होगा, बट अपने साथ वाले को क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा। ऑक्सीडाइज कर देगा तो ये क्या कहलाएगा, अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। रटना नहीं है कुछ भी, लॉजिक से समझना है, चाहे थोड़ा सा टाइम ज्यादा लग जाए। सही है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अगर ऐसा है, अगर ऐसा है तो इसकी रिएक्शन देखिएगा जरा, ये आपको ध्यान रखनी है। बेटा कॉपर और जिंक की रिएक्शन पूछी जाती है मोस्टली, ठीक है। अगर कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड लेंगे तो क्या होगा, डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड लेंगे तो क्या होगा। अगर डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड लेंगे जिंक के साथ तो क्या होगा, कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड लेंगे जिंक के साथ तो क्या होगा। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर आपने कॉन्क HNO3 लिया, मतलब कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 लिया, तो हमेशा ही NO2 gas निकलती है।
अगर कॉन्क HNO3 लिया तो हमेशा ही NO2 gas निकलती है, बट अगर आपने डाइल्यूट HNO3 लिया तो प्रोडक्ट वेरी करते हैं। कॉपर के साथ में NO gas निकलती है और जिंक के साथ में N2O gas निकलती है। ठीक है, कॉपर के साथ में अगर डाइल्यूट HNO3 लिया तो कॉपर का नाइट्रेट बन जाएगा, कॉपर का ऑक्सीडेशन हो गया, जीरो से प्लस टू चला गया, ठीक है, बट नाइट्रिक एसिड रिड्यूस होके NO में आता है, ठीक है। और अगर आपने जिंक के साथ डाइल्यूट वाला लिया तो जिंक का तो ऑक्सीडेशन हो जाएगा जीरो से plus two, but nitric acid reduce होके N2O में जाता है, सही है। तो यहां पे NO में जाता है और यहां पे N2O में जाता है। बट अगर मैं कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड की बात करूं तो बेटा देखो कॉपर का तो ऑक्सीडेशन, जिंक का ऑक्सीडेशन तो होना ही है, बट प्रोडक्ट हमेशा NO2 में जाता है। प्रोडक्ट हमेशा क्या बनता है? NO2। Clear है साहब, समझ आई बात? ये मेमोरी बेस्ड है, ये आपको ध्यान रखनी होगी, इस पे सवाल पर पूछा जाता है, इस पे सवाल काफी बार आया तो अपने को आना चाहिए। नाइट्रिक एसिड की डाइल्यूट और कॉन्सेंट्रेटेड वाली रिएक्शन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछता रहता है, किसी ना किसी एग्जाम में आता ही रहता है, सही है, ध्यान रहेगा अपने को अच्छे से, पक्की बात ना? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो अगर ये चीज समझ में आ गई है नाइट्रिक एसिड वाली, तो हम लोग बात करते हैं नाइट्रिक एसिड के बाद में Phosphorous की। किसकी बात करेंगे? Phosphorous की। बेटा एक ब्राउन रिंग टेस्ट भी होता है नाइट्रिक एसिड का ना। ब्राउन रिंग टेस्ट क्या होता है कि आप लोग Fe plus two को नाइट्रेट आयन के साथ में रिएक्ट करवाते हो जिससे NO बनता है, और वो NO वापस Fe plus two के साथ रिएक्ट करके एक ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स बनवा देता है। क्या ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स होता है? वो ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स होता है ये Fe H two O whole five N O, Fe H two O whole five N O, और ओवरऑल चार्ज इस पे क्या होगा? Two plus. क्वेश्चन आता है यहां पे आयरन किस ऑक्सीडेशन स्टेट में है, क्वेश्चन आता है कि यहां आयरन किस ऑक्सीडेशन स्टेट में है। तो ध्यान से देखिए, वाटर तो न्यूट्रल होता है, न्यूट्रल लिगेंड है, जीरो हो जाएगा। NO आपका कैटायनिक लिगेंड है, है ना, तो उस पर प्लस वन चार्ज है, तो आप ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालेंगे? आयरन पे एक्स माना, वाटर आपका न्यूट्रल है, NO पे प्लस वन और ओवरऑल चार्ज है प्लस टू, यहां से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? प्लस वन। तो आयरन पर ऑक्सीडेशन स्टेट इस कॉम्प्लेक्स के अंदर क्या होती है? प्लस वन, ये पूछा जाता है आपसे, ठीक है साहब। ये ब्राउन रिंग टेस्ट था। अब बात, अगर हम बात करें Phosphorous की, मैंने कहा था ना हर ग्रुप के दो दो एलिमेंट डिस्कस करते हैं, नाइट्रोजन पूरा डिस्कस कर लिया, Phosphorous की बात करते हैं। अगर मैं Phosphorous की बात करता हूं तो Phosphorous का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ये कि उसकी allotropic forms. नाइट्रोजन में एलोट्रॉप्स नहीं होते हैं, Phosphorous में एलोट्रॉप्स होते हैं। Phosphorous तीन तरीके के एलोट्रॉप्स बनाता है। Phosphorous जो है ये तीन तरीके के एलोट्रॉप्स बनाता है बेटा, White, रेड और ब्लैक। मैं ना बेटा आपको व्हाइट और रेड बता रहा हूं, ब्लैक पे एज सच कोई क्वेश्चन पूछा नहीं जाता, जो पूछा जाएगा वो मैं यहीं बता देता हूं, आपके लिए थियरी छोड़ दूंगा, आप लोग एक बार गो थ्रू जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। अगर मैं White Phosphorous की बात करूं तो बेटा White Phosphorous जो है वो आप बोलते हो मोस्ट रिएक्टिव फॉर्म है। आप मैक्सिमम रिएक्शन में जब भी Phosphorous का इस्तेमाल करोगे ना तो आप White Phosphorous ही यूज करते हो, ये मोस्ट रिएक्टिव है, ठीक है, स्टेबल नहीं होता ज्यादा, सबसे ज्यादा रिएक्टिव है। ब्लैक Phosphorous जो है ये मोस्ट स्टेबल फॉर्म है, ये क्या है आपका मोस्ट स्टेबल फॉर्म है, इसलिए ज्यादा रिएक्ट ही नहीं करता। Red Phosphorous बेचारा इंटरमीडिएट है। अब क्वेश्चन आता है कि White Phosphorous सबसे ज्यादा रिएक्टिव क्यों है और Red Phosphorous क्यों नहीं है और ब्लैक सबसे स्टेबल क्यों है? तो बेटा वो है White Phosphorous के स्ट्रक्चर की वजह से। किस वजह से? व्हाइट की स्ट्रक्चर की वजह से। कैसे व्हाइट के स्ट्रक्चर की वजह से? ध्यान से देखिए, White Phosphorous जो होता है ना वो कुछ ऐसा होता है, P4 यूनिट्स होती हैं जो इस तरीके से ज्वाइंट होती हैं, ठीक है। आपके पास में P4 होता है White Phosphorous का फॉर्मूला, और वो इस तरीके से बना होता है। और हम बोलते हैं यहां पे जो एंगल है ये 60 डिग्री, तो क्योंकि 60 डिग्री एंगल है और ये 6 पीपी लिंकेजेस हैं, इस वजह से इस स्ट्रक्चर में बहुत ही स्ट्रेन आ जाता है, और स्ट्रेन आने की वजह से उतना स्टेबल नहीं रह पाता, तो ये चाहता है ज्यादा से ज्यादा रिएक्ट करके खत्म होता जाए, रिएक्ट करके क्या होता जाए, खत्म होता जाए। तो अगर कोई White Phosphorous का स्ट्रक्चर पूछे तो हाँ जी 6 पीपी लिंकेजेस होती हैं, 4 तो ये और 2 ये, ठीक है, 6 पीपी लिंकेजेस हैं, एंगल है 60 डिग्री, बहुत ही स्ट्रेन्ड स्ट्रक्चर है, बहुत ही कैसा स्ट्रक्चर है भाई, स्ट्रेन्ड, और स्ट्रेन्ड की वजह से इसकी रिएक्टिविटी बहुत हाई हो जाती है, ठीक है। सबसे ज्यादा रिएक्ट हर जगह पे यही करता है, ठीक है। बात है ये पानी में इनसॉल्युबल होता है बट कार्बन डाइसल्फाइड में सॉल्युबल होता है। ये बात ध्यान रखने की है, इस पे क्वेश्चन आ चुका है कि White Phosphorous पानी में तो इनसॉल्युबल होता है बट कार्बन डाइसल्फाइड में सॉल्युबल होता है, जबकि अगर मैं Red Phosphorous बोलूंगा ना तो वो पानी में भी इनसॉल्युबल, कार्बन डाइसल्फाइड में भी इनसॉल्युबल। क्वेश्चन यही आया था एक बार NEET में कि कार्बन डाइसल्फाइड में Phosphorous का कौन सा allotropic forms सॉल्युबल है, तो White Phosphorous सॉल्युबल है, रेड सॉल्युबल नहीं है, ठीक है जी। स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गया। इसको ही क्योंकि यूज करते हैं बहुत ज्यादा White Phosphorous को हर जगह पे रिएक्शन में, तो जब इसको आप NaOH के साथ यूज करते हो ना, बॉइलिंग NaOH के साथ, तो बेटा एक गैस बनती है जिसको हम कहते हैं फॉस्फीन। हम क्या बोलते हैं, गैस बनती है जिसको हम क्या कहते हैं, फॉस्फीन। फॉस्फीन होती है PH3 जो White Phosphorous से बनती है। इसकी रॉटन गार्लिक लाइक स्मेल होती है, ठीक है। स्ट्रक्चर आप इसका ड्रैगो कंपाउंड है ये, राइट, PH3 है, ड्रैगो कंपाउंड है, बट PH3 के बारे में इंपॉर्टेंट बात यह समझनी जरूरी है कि White Phosphorous से बनती है, ठीक है जी। अब PH3 की बात चली है तो यहां कर लेते हैं। फॉस्फीन जो यहां से बनती है White Phosphorous से, इसमें थोड़े इंप्योरिटीज भी होती हैं, इसमें थोड़ी क्या होती है, इंप्योरिटीज होती हैं, कुछ चीजों के ट्रेसेस होते हैं, क्लोराइड के और चीजों के ट्रेसेस होते हैं, इंप्योर है। इसको प्योर करने के लिए आप क्या करते हो, इसको प्योरीफाई करने के लिए आप PH3 को ना KI से रिएक्ट करवाते हो, या फिर आप ये बोल दो आप PH3 को HI से रिएक्ट करवाते हो। जब HI से रिएक्ट करवाते हो तो फॉस्फोनियम आयोडाइड बनता है। क्या बनता है? Phosphonium iodide, PH4 plus phosphonium ion और I minus iodide ion. ये जो फॉस्फोनियम आयोडाइड बना, इसको अगर तुम KOH से रिएक्ट करवाओगे तो होगा क्या, PH3 तो तुम्हारा वापस आ जाएगा और इंप्योरिटीज पोटेशियम के साथ और वाटर वेपर के साथ निकल जाएंगी। तो ये जो फॉस्फीन तुम्हें मिला है ये क्या है तुम्हारा? प्योर। क्वेश्चन ये आ जाता है कि फॉस्फीन में से इंप्योरिटीज कैसे हटाते हैं, तो पहले HI से रिएक्शन करा के फॉस्फोनियम आयोडाइड बना लो, फॉस्फोनियम आयोडाइड को पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्ट करवा दो, PH3 निकल जाएगा, बाकी इंप्योरिटीज अलग, और जो PH3 आएगा वो होगा प्योर। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट बात और, White Phosphorous से फॉस्फीन बना, पर अगर मैं फॉस्फीन को पानी में डाल दूंगा, डिसॉल्व कर दूंगा, तो जो Phosphorous निकलेगा वो Red Phosphorous होगा। क्या होगा? Red Phosphorous. तो बनता है White Phosphorous से, पर डिसॉल्व होते ही क्या दे देता है? Red Phosphorous. तो इससे सवाल आता है Red Phosphorous होता कैसा है? तो अगले एलोट्रॉप पे चलते हैं, that is my red phosphorus. क्या? Red Phosphorous कैसे बनता है बेटा? जनरली ये बनता है White Phosphorous को हीट करके। क्या बनता है? White Phosphorous को हीट करके। बात कुछ ऐसी है, White Phosphorous को हीट करूंगा तो Red Phosphorous बनेगा, इसको हीट करूंगा तो ब्लैक Phosphorous बनेगा। ब्लैक Phosphorous भी दो तरीके का होता है, अल्फा बीटा, एक तो रेड से हीट करके बनता है और एक White से हीट करके भी बनता है। ठीक है जी, Red Phosphorous का स्ट्रक्चर समझ में आना चाहिए। White Phosphorous तो आपने देखा है, वो छह पीपी लिंकेजेस होती हैं, स्ट्रेन्ड स्ट्रक्चर होता है, साठ डिग्री का एंगल होता है। Red Phosphorous क्या होता है? पॉलीमेरिक होता है बेटा। कैसा होता है? पॉलीमेरिक। White Phosphorous की बहुत सारी चेन जब पॉलीमर की तरह जुड़ जाती है तो Red Phosphorous बनता है कुछ ऐसे। ध्यान से देखना, ये बना एक, ठीक है जी, ये एक आपकी बॉन्ड, वो जो छठी लिंकेज थी ना वो हट गई, वो ऐसे बन गई। देखो ध्यान से, इस तरीके से, इस तरीके से। तो वो जो सिक्स्थ लिंकेज यहां बीच बीच में थी वो इधर बाहर की तरफ आ गई है और अंदर आपके पास में ऐसे White Phosphorous के कॉम्बिनेशंस हैं। This is your red phosphorus. सही है, White Phosphorous समझ आया, Red Phosphorus समझ आया। Red Phosphorus के बारे में अगर बात करेंगे हम लोग तो Red Phosphorus जो होता है ये इनसॉल्युबल होता है पानी में भी और कार्बन डाइसल्फाइड में भी। मैंने आपको पहले भी बता दिया था कार्बन डाइसल्फाइड वाली चीज इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये बहुत ज्यादा रिएक्टिव नहीं होता White Phosphorous के कंपैरिजन में, क्योंकि यहां इतना स्ट्रेन नहीं होता है, तो पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर है। White ज्यादा रिएक्टिव है और ब्लैक सबसे स्टेबल है। अब मैंने कहा था ब्लैक वाला आप लोग खुद पढ़िएगा, मैंने आप लोगों के लिए थियरी दे रखी है, कोई मुश्किल चीज नहीं है, इजीली हो जाएगा। फॉस्फीन आपको मैं बता चुका हूं कि पॉइजनस होता है, कैसे बनता है और इसमें से इंप्योरिटीज कैसे निकलती हैं। अब बात आती है Phosphorous के हैलाइड्स की। किसकी बात आती है? Phosphorous के हैलाइड्स की।
बेटा Phosphorous के हेलाइड समझ आना बहुत जरूरी है। अब आप कहोगे सर आपने नाइट्रोजन के हेलाइड्स तो नहीं पढ़ाए, तो बेटा नाइट्रोजन के हेलाइड्स ना स्टेबल नहीं होते हैं। नाइट्रोजन में सिर्फ एक ही हेलाइड है जो स्टेबल है, which is NF3। Only this is known to be stable. बाकी एक्सप्लोजिव्स होते हैं। बाकी क्या होते हैं? एक्सप्लोजिव्स होते हैं। इसलिए हम सीधा Phosphorous के हेलाइड्स पढ़ते हैं। Phosphorous में दो तरीके के हेलाइड्स बनते हैं बेटा, PX3 और PX5। जैसे कि PX3 में जो आपके सिलेबस में है वो है PCl3 और PX5 में जो आपके सिलेबस में है वो है PCl5। ठीक है, PCl3, PCl5, आप इनका Hybridisation निकाल सकते हैं। आपको मैंने तरीका बताया हुआ है, अभी मैं बता देता हूं। sp3 आएगा Hybridisation, यहां sp3d आएगा। अगर sp3d आएगा तो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री आएगी और यहां पे टेट्राहेड्रल आएगी ज्योमेट्री। अगर मैं शेप की बात करूं तो बेटा ट्राइगोनल बाइपिरामिडल में पांच बॉन्ड लगाने होते हैं, यहां पांच क्लोरीन अवेलेबल हैं, तो शेप भी ट्राइगोनल बाइपिरामिडल होगी। PCl3 sp3 है, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री, चार बॉन्ड बनाने हैं बट सिर्फ तीन ही क्लोरीन अवेलेबल है, तो चौथा क्या होगा? लोन पेयर। और जब लोन पेयर लग जाता है तो इसकी शेप आ जाती है पिरामिडल। इस तरीके से चीजें इमेजिन होनी चाहिए, ठीक है जी, इस तरीके से चीजें इमेजिन होनी चाहिए। क्लियर है ना? बहुत बढ़िया। अगर PX3 और PX5 समझ आया, PCl3 और PCl5 समझ में आया, तो अब हम बात करते हैं PCl3 PCl5 का स्ट्रक्चर तो हमें आ ही गया है, ये बनता कैसे है। तो बड़ा क्विकली देखेंगे कि भाई जब Phosphorous को क्लोरीन से पास करवाते हैं तो PCl3 बनेगा। अब सर क्लोरीन से पास करवाने पे तो PCl5 भी बन सकता था, तो हाँ बेटा अगर मैं कम क्लोरीन से पास करवाता हूं या कुछ एक अमाउंट ऑफ क्लोरीन से पास करवाता हूं तो PCl3 बनता है, पर अगर एक्सेस क्लोरीन से पास करवाता हूं तो PCl5 बनता है। ठीक है, अगर मैं नॉर्मली क्लोरीन से पास करवाऊंगा तो PCl3 बनेगा, अगर एक्सेस क्लोरीन से पास करवाऊंगा तो PCl5 बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। इंपॉर्टेंट है ये वाली रिएक्शन कि बेटा जब मैंने White Phosphorous पे, ध्यान से देखना, जब मैंने White Phosphorous पे SOCl2 का रिएक्शन करवाया तो बनता है PCl3, और जब मैंने White Phosphorous पे SO2Cl2 का रिएक्शन करवाया तो बनता है PCl5। ध्यान से समझे बातों को। White Phosphorous क्योंकि रिएक्टिव वही है, वही सबसे ज्यादा यूज होता है। White Phosphorous पे SOCl2 का रिएक्शन करवाया तो PCl3 बनता है और SO2Cl2 का रिएक्शन करवाया तो PCl5 बनता है। बच्चा ना इन दोनों में कंफ्यूज हो जाता है, तो ध्यान रखिएगा SOCl2 को तो हम कहते हैं थायनिल क्लोराइड, इसको आप ऑर्गेनिक में भी पढ़ेंगे एल्काइल हैलाइड बनाने में, जबकि SO2Cl2 को बेटा मैं कहता हूं सल्फ्यूरिल क्लोराइड।
अब बच्चा ना इन दोनों में कंफ्यूज होता है, बच्चे को कई बार एक जैसे दिखने लग जाते हैं, तो बेटा एक जैसे नहीं है, एक ऑक्सीजन का अंतर है। तो जब White Phosphorus पे SOCl2 react करेगा तो PCl3 बनेगा और SO2Cl2 react करेगा तो PCl5 बनेगा। ये है इनकी प्रिपरेशंस, ठीक है जी। प्रिपरेशन आपको बताई मैंने। अब इंपॉर्टेंट है इनका Hydrolysis. तो बेटा अगर PCl3 का Hydrolysis कराते हैं तो बेटा बनता है H3PO3, ठीक है, साथ में HCl बनेगा, वो आप देख लेंगे, but H3PO3 is important. But अगर मैं PCl5 का Hydrolysis करवाता हूं तो बेटा इससे पहले बनता है POCl3। जब इसको फर्दर वाटर से एक्सेस से पास करवाएँगे तो बनेगा H3PO4, ठीक है साहब। ये इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है। Phosphorus की सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अगर एलोट्रॉप्स के बाद कोई है, ये फॉस्फीन वगैरह आप इग्नोर भी कर सकते हैं, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इनकी प्रिपरेशन भी इग्नोर कर सकते हैं, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है Hydrolysis के प्रोडक्ट। जब PCl3 को हाइड्रोलाइज कराया जाता है तो H3PO3 बनता है, जब PCl5 को हाइड्रोलाइज करवाया जाता है तो POCl3 बनता है। अगर एक्सेस ऑफ वाटर से पास करवा देंगे तो H3PO4 बनेगा। इसको कहते हैं Phosphorous acid, इसको कहते हैं फॉस्फोरिक एसिड। सही है, phosphorous acid, phosphoric acid. Clear है, समझ आया? ओके जी, चलो आपको अगर ये PCl5 और PCl3 का Hydrolysis समझ आ गया तो एक बात और आती है ना कि अगर आप PCl5 को हीट करेंगे तो हीट करने पे ये टूट जाता है PCl3 और Cl2 के अंदर, बट टेम्परेचर आपको काफी हाई देना पड़ता है, 300-400 डिग्री के आसपास, ठीक है, तब जाके वो PCl3 और Cl2 में ब्रेक हो जाता है। क्लियर है? PCl5 में सारी बॉन्ड लेंथ्स बराबर होती है क्या? नहीं होती, केमिकल बॉन्डिंग से पता है एक्सियल बॉन्ड लेंथ्स हमेशा ज्यादा होंगी इक्वेटोरियल बॉन्ड लेंथ से। सही बात है, एक्सियल बॉन्ड लेंथ्स हमेशा ज्यादा होती है इक्वेटोरियल बॉन्ड लेंथ से, है ना? ओके जी, अगर ये बातें आपको समझ में आती हैं PCl3 और PCl5 के बारे में, तो बेटा एक बात और बोली जाती है कि PCl5 जो है ये गैसियस स्टेट में तो आपका ट्राइगोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री बना के रहता है, बट अगर आप इसको सॉलिड स्टेट में ले आए तो सॉलिड स्टेट में ये आयनिक फॉर्म में रहता है। कैसे रहता है आयनिक फॉर्म में? ये रहता है ऐसे, PCl4 plus PCl6 minus, PCl4 plus PCl6 minus, ionic form में रहता है। ये वाली शेप टेट्राहेड्रल होती है और ये वाली शेप ऑक्टाहेड्रल होती है। सर ये कैसे बता रहे हो? बेटा आज की शुरुआत में ही बता दिया था, तुम किसी भी फॉर्मूले के साथ खेल सकते हो, तुम स्टेरिक नंबर मेथड लगा दो, तुम स्ट्रक्चर निकाल दो, तुम शेप बता दो, तुम कुछ भी बता दो। सही है, ध्यान ये रखना है कि सॉलिड स्टेट में ये ऐसे होता है और ये गैसियस स्टेट में ऐसे होता है। सही है, क्लियर है? ओके जी, बहुत बढ़िया। अगर ये समझ में आता है तो अब बात आती है ऑक्सो एसिड्स ऑफ Phosphorus. इस पे थोड़ा सा समय लगाना पड़ेगा हमें, थोड़ा सा समय इस पे लगाना पड़ेगा, ठीक है। ऑक्सो एसिड्स ऑफ Phosphorus क्या होते हैं बेटा? ऑक्सो एसिड्स ऑफ Phosphorous जो होते हैं ये आपके पास में है H3PO4 H3PO3, H3PO2, ये तो है मेजर, ठीक है। इनके अलावा भी होते हैं। तो क्या होता है, इनके नाम याद रखना बड़ा डिफिकल्ट है। Phosphoric acid, phosphorous acid, hypophosphorous acid, pyrophosphoric acid, pyrophosphorous acid, इस तरीके के नाम होते हैं। तो आप हमेशा ध्यान रखें, हमेशा ध्यान रखें। क्या करेंगे, सबसे कॉमन जो होता है वो आपका होता है इक एसिड। सबसे कॉमन कौन होता है? इक एसिड। इसमें से अगर एक ऑक्सीजन हटा दिया तो बन जाता है अस एसिड। इसमें से अगर एक ऑक्सीजन और कम कर दिया तो बन जाता है हाइपो अस एसिड। ठीक है जी, एक बात तो आपको यह ध्यान रखनी है। बहुत बढ़िया। एक बात और ध्यान रखिएगा, अगर एक एसिड लिया, एक एसिड के दो मोल लिए और इसमें से वाटर निकाल दिया तो यह बन जाएगा पायरोइक एसिड। चाहे फॉस्फोरिक एसिड हो, चाहे Sulphuric acid हो या कोई भी हो, ठीक है। अच्छा, अगर मैंने अस एसिड के दो मोल लिए और उसमें से वाटर निकाल दिया तो यह बन जाता है पायरो अस एसिड। क्या बन जाएगा? पायरो अस एसिड। ठीक है साहब, बहुत बढ़िया, ओके जी। तो अब ध्यान से देखो, सबसे कॉमन एसिड होता है इक एसिड, तो यहां कॉमन एसिड है H3PO4, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। यहां ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, देखो अगर ये सबसे कॉमन है तो ये है इक एसिड, मतलब इसका नाम है फॉस्फोरिक एसिड। अब इससे एक कम कर दिया तो ये बन गया Phosphorous एसिड, और एक और ऑक्सीजन कम कर दिया तो ये हो गया हाइपोफॉस्फोरस एसिड। यही समझाया था, एक एसिड एक ऑक्सीजन कम कर दिया है ना, O4 से O3 हो गया, ये O2 हो गया, हाइपोफॉस्फोरस एसिड। बहुत बढ़िया। अगर ऐसा है, अगर ये चीज आपको समझ में आती है तो इसी में बेटा मैं एक बात और ऐड करना चाहूंगा आपके नॉलेज ग्राफ में, ध्यान से सुनिएगा। एक और चीज जो आपको ऐड करनी है और जो समझ में आनी चाहिए आपको, वो ये है। ये हाइपोफॉस्फोरस एसिड को इधर लिख देते हैं हम, ठीक है जी। एक बात और सुनना, अगर एक एसिड है, एक एसिड से पहले भी कुछ होता है, क्या होता है? पर एक एसिड। कौन होता है? पर एक एसिड।
इसमें से एक ऑक्सीजन कम करेंगे तो बनता है आपका एक एसिड। फॉर एग्जाम्पल यहां तो नहीं होता बट हैलोजन में काम आएगा परक्लोरिक एसिड। उसमें से एक कम करोगे तो क्लोरिक एसिड, फिर एक कम करोगे तो क्लोरस एसिड, एक और कम करोगे तो हाइपोक्लोरस एसिड। ठीक है, दो मोल ले लो इसके और उसमें से पानी निकाल दो तो पायरोइक एसिड। ठीक है, इसके दो मोल ले लो और उसमें से एक वाटर निकाल दो तो पायरोअस एसिड। सही है, इनके स्ट्रक्चर समझ आना बड़ा जरूरी है। तो स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं सुनना ध्यान से। H3PO4, H3PO3, H3PO2। ध्यान से देखिए, हमेशा स्ट्रक्चर बनाने की एक ट्रिक बता रहा हूं जो हमेशा काम आएगी। सबसे पहले Phosphorous ले लो, सबसे पहले Phosphorous ले लो और सब पे एक एक डबल बॉन्ड ओ तो लगा ही दो, सब पे एक एक डबल बॉन्ड ओ तो लगा ही दो, ये फिक्स है। ठीक है, Phosphorous ले लिया, सब पे एक एक डबल बॉन्ड ओ लगा दिया। अब क्या करो, अब क्या करो, जितने भी बच रहे हैं ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, पहले OH OH के पेयर लगा दो और जो बच जाएगा उसको डायरेक्ट लगा दो। फॉर एग्जाम्पल एक Phosphorous एक ऑक्सीजन है, एक Phosphorous एक ऑक्सीजन, बचा गया पिक्चर में, पिक्चर में बचे तीन हाइड्रोजन और तीन ऑक्सीजन, तीन OH OH के पेयर लग सकते हैं, ठीक है जी लगा दो। सही है, यहां देखो एक Phosphorous है एक ऑक्सीजन है, बचा गया पिक्चर में, पिक्चर में बचे तीन हाइड्रोजन और दो ऑक्सीजन, तो OH OH के पेयर तो अब कितने लग पाएंगे, सिर्फ दो ही लग पाएंगे क्योंकि दो ही ऑक्सीजन है। तीसरे वाले H को क्या आना पड़ेगा, डायरेक्ट। सही है, यहां देखो H3PO2 में एक Phosphorous लग गया एक ऑक्सीजन लग गया, तीन तो H रह गए और एक ऑक्सीजन रह गया, मतलब OH का पेयर सिर्फ एक लग पाएगा, बचे हुए डायरेक्ट लगेंगे H। सही है, ये बन गए स्ट्रक्चर्स। क्वेश्चन आता है इनकी बेसिसिटी पे कि कितनी बेसिसिटी है इनकी या कितनी एसिडिटी है इनकी या क्या बातचीत है इनके बीच में। तो बेटा उसके बारे में आपको ध्यान से समझना पड़ेगा। बेसिसिटी क्या होती है, कितने H plus वो दे सकता है, और हमेशा वो H plus निकलता है जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़ा हो। कौन सा H निकलता है, जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़ा हो। तो यहां तो तीनों ही O से जुड़े हैं, O इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो तीनों ही निकल जाएंगे। तो यहां पे बेसिसिटी कितनी हो जाएगी, तीन। यहां बेसिसिटी कितनी हो जाएगी, तीन। जबकि अगर आप यहां बात करेंगे तो बेटा यहां पे सिर्फ दो ही H हैं जो O से जुड़े हैं और एक H है जो डायरेक्टली P से जुड़ा है। अब Phosphorous और ऑक्सीजन में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन, ऑब्वियसली ऑक्सीजन। अगर ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो यहां बेसिसिटी कितनी हो जाएगी, दो। और सिमिलरली यहां बेसिसिटी कितनी हो जाएगी, एक।
हम हमेशा ये कहते हैं कि जितने ज्यादा पीएच बॉन्ड होंगे उतना ज्यादा रिड्यूसिंग कैरेक्टर होगा, ठीक बात है। जितने पीओएच बॉन्ड्स होंगे वो बेसिसिटी डिफाइन करेंगे, क्योंकि ऑक्सीजन और Phosphorus में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन होता है तो उससे जुड़ा हुआ हाइड्रोजन इजीली निकल पाएगा, सही है। तो ये हमारे पास में बेसिसिटीज आ गई। अब क्वेश्चन आता है पायरोफॉस्फोरिक एसिड कैसे बनाए सर, एक बार वो भी बता दो। तो ध्यान से देखो, आपको एक बात मेरी ध्यान रखना, पीएच बॉन्ड को तोड़ना आसान नहीं होता, पीएच बॉन्ड कभी भी नहीं टूट सकता, इट्स नॉन आयनाइजेबल, ठीक है। पायरोफॉस्फोरिक एसिड क्या है, आपने बोला था दो मोल ले लेंगे H3PO4 के और उसमें से हम क्या कर देंगे, वाटर निकाल देंगे। दो मोल ले लेंगे H3PO4 के और उसमें से वाटर निकाल देंगे। दो मोल बोले तो H6P2O8, इसमें से वाटर निकाल दिया तो दो तो हाइड्रोजन कम हो गए H4 P2 as it is और एक ऑक्सीजन कम हो गया O7, ये आ गया। ठीक है जी, स्ट्रक्चर बनाना है, क्या करेंगे, जो कर रहे हैं वही एज इट इज। दो मोल बनाते हैं फॉस्फोरिक एसिड, दो मोल, और इस दो मोल में से हम क्या करने वाले हैं, वाटर का मॉलिक्यूल निकालने वाले हैं। अगर एक मोल वाटर निकालना है तो H2O निकाल दूं, ये H2O निकाल दिया। जैसे ही H2O निकाल दूंगा बचेगा क्या, बचेगा ये कि ये इतना पार्ट एज इट इज, इतना पार्ट एज इट इज, यहां आएगी पीओपी लिंकेज क्योंकि वाटर जा चुका है। अगर वाटर जा चुका है तो देखना ध्यान से, ये होगी तुम्हारी पीओपी लिंकेज। क्लियर है, ये बन गया तुम्हारा फॉस्फोरिक एसिड। ऐसे ही पायरोफॉस्फोरस भी बना सकते हो, बट पायरोफॉस्फोरस में एक बात ध्यान रखनी है, हमेशा पीओएच बॉन्ड ही है जिसमें से वाटर निकल सकता है, पीएच बॉन्ड को आप कभी भी नहीं छेड़ोगे, ट्राई करके देखना, ठीक है। बेसिसिटी का अंतर आ जाएगा उसमें, ठीक है साहब, बहुत बढ़िया। ये तुम्हारे Oxy acids भी हो गए। अगर Oxy एसिड भी हो गए तो इसके साथ हमने ग्रुप 15 कर दिया समाप्त। अगर ग्रुप 15 भी कर दिया समाप्त तो अब आती है बारी ग्रुप 16 की। ग्रुप 16 कौन है? Oxygen family. ऑक्सीजन फैमिली क्या होती है बेटा? ये वाली, जिसमें हमारे पास NH2 NP4 है configuration. Maximum oxidation state plus six हो सकती है, मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस टू हो सकती है। मैंने कहा था आप क्या करोगे, 8 माइनस कर दोगे, राइट, दैट्स इट. ठीक है जी। पोलोनियम आपका रेडियो एक्टिव है, सबको पता है, बाकी इनमें हमें बात करनी होती है। पहले मेंबर की खासियत मैं पहले ही बता चुका हूं, डी ऑर्बिटल होता नहीं है, पी पाई पी पाई बॉन्ड बनाते हैं, छोटा साइज है, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, यही कारण है, सही है। ऑक्टेट एक्सपैंड नहीं कर सकते। अब यहां पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें अगर हम डिस्कस करें तो सबसे इंपॉर्टेंट है ऑक्सीजन की प्रिपरेशन, वो भी कौन सी, पोटेशियम क्लोरेट की। आप क्या करते हो, आप कुछ नहीं करते, आप यहां पे पोटेशियम क्लोरेट को जब हीट करते हो, ये इंपॉर्टेंट है किस कैटलिस्ट की प्रेजेंस में हीट करते हो।
MnO2 catalyst की प्रेजेंस में जब पोटेशियम क्लोरेट को हीट करते हो तो KCl अलग हो जाता है, ऑक्सीजन गैस आपकी अलग निकल जाती है। KCl तो अलग हो जाता है, ऑक्सीजन आपकी अलग निकल जाती है, ऑक्सीजन ही तो बनानी थी, है ना। ऑक्सीजन इस तरीके से बन गया आपका। अगर हम बात करें और तरीका ऑक्सीजन बनाने का, तो ये एक आसान तरीका है जो आपको एस ब्लॉक से पता होता है। आप थर्मल डिकम्पोजिशन करते हो मेटल्स का। क्या करते हो मेटल का? Thermal decomposition. मेटल्स को अगर हीट करोगे तो H G O, A G two O, M N O two, कोई भी मेटल को हीट करोगे तो मेटल आपका अलग हो जाएगा, ऑक्सीजन गैस सब में से निकल जाएगी। मेटल आपका अलग हो जाएगा, ऑक्सीजन सब में से निकल जाएगी। ये थर्मल डिकम्पोजिशन है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है साहब। अगर थर्मल डिकम्पोजिशन भी इंपॉर्टेंट है तो अब हम बात करते हैं इसके ऑक्साइड्स कैसे बनते हैं। तो बेटा अलग-अलग तरीके के ऑक्साइड्स बनते हैं यहाँ पे। कोई भी चीज जिसमें ऑक्सीजन जुड़ेगा वो ऑक्साइड्स होगा। तो बेटा ऑक्साइड्स आपके पास तीन तरीके के होते हैं, acidic oxides, basic oxides, in fact चार तरीके के, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स एंड आपके न्यूट्रल ऑक्साइड्स। एसिडिक ऑक्साइड्स कौन से होते हैं? ऐसे ऑक्साइड जो पानी में जाके एसिड दे दे, वो एसिडिक ऑक्साइड है, जैसे SO2 पानी में जाके SO3, H2SO3 दे देगा, ठीक है। बेसिक ऑक्साइड्स क्या होते हैं? ऐसे ऑक्साइड जो पानी में जाके बेस दे दे, फॉर एग्जांपल कैल्शियम ऑक्साइड, ये पानी में जाके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड देंगे तो बेसिक ऑक्साइड हो गए। ऐसे ऑक्साइड जो एसिड्स के साथ भी बिहेव करते हो और बेसिस की तरह भी बिहेव करते हो, वो एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, जैसे एल्यूमिनियम ऑक्साइड, ये एसिड्स के साथ भी रिएक्ट कर जाते हैं और बेसिस के साथ भी। और कुछ ऐसे होते हैं जो ना एसिडिक होते हैं ना बेसिक होते हैं, वो क्या होते हैं आपके न्यूट्रल ऑक्साइड, जैसे कि आपका कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। तो जो पानी में जाके एसिड दे दे वो एसिडिक ऑक्साइड, जो बेस दे दे वो बेसिक ऑक्साइड, जो एसिड बेस दोनों की तरह बिहेव करे जरूरत पड़ने पे वो एम्फोटेरिक ऑक्साइड, और जो किसी की तरह भी बिहेव ना करे वो आपका न्यूट्रल ऑक्साइड, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड। ये ऑक्साइड्स होते हैं, ये अपने को ध्यान रखने चाहिए, ऑक्साइड्स का नेचर समझ में आना चाहिए। एक और तरीके के ऑक्साइड्स होते हैं सिंपल और मिक्स्ड। सिंपल होते हैं जो जनरल आप यूज करते हो, बट मिक्स्ड होते हैं जो दो या दो से ज्यादा तरीके के ऑक्साइड से मिलकर बने होते हैं, जैसे Fe3O4, FeO और Fe2O3 से मिक्स होके बना है, तो Fe3O4 वो आपका मिक्स्ड ऑक्साइड है। सिंपल ऑक्साइड जो आप जनरल यूज करते हो, CaO, PbO, इस तरीके के, ठीक है साहब। वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं था तो मैंने डिस्कस नहीं किया। ऑक्साइड्स के बारे में आपको बताना था, वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है जी। ऑक्साइड्स के बारे में अगर आपको मैंने बता दिया है तो एक इंपॉर्टेंट ऑक्साइड की कैटेगरी आती है जिसको हम कहते हैं Ozone, जिसे हम क्या कहते हैं? Ozone. Ozone का फॉर्मूला होता है O3। इसका स्ट्रक्चर आप केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ के आते हो, रेजोनेंस होता है। हमें समझना यह है दो बातें इसके बारे में, एक तो ये बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो कैसे है, और एक ये बनता कैसे है। तो बेटा इसको बनाते कैसे हैं, हम ना ऑक्सीजन पे साइलेंट इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज पास करवाते हैं।
जब ऑक्सीजन गैस पे साइलेंट इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज पास होता है तो Ozone बनता है। अब बेटा ये जो प्रोसेस है एंडोथर्मिक है, क्योंकि तुमने इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज बाहर से हीट प्रोवाइड करी है जिससे Ozone बना है, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है साइलेंट ही क्यों? क्योंकि बेटा ये प्रोसेस एंडोथर्मिक है, अगर आपने साइलेंटली नहीं पास कराया तो स्पार्किंग हो सकती है। आपको स्पार्किंग से बचना होता है तो आप साइलेंटली पास करवाते हो। अब ये एंडोथर्मिक प्रोसेस है, ये उतना स्टेबल नहीं है। क्यों? O3 बनना उतना अच्छा नहीं होता। इनफैक्ट O3 तो खुद, इनफैक्ट O3 तो खुद हमेशा चाहेगा कि वो O2 में टूट जाए और साथ में क्या दे दे, नेसेंट ऑक्सीजन दे दे। ये प्रोसेस जो होता है ना, ये स्टेबल होता है थर्मोडायनेमिकली, ये इतना स्टेबल नहीं है। ये एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, ये स्टेबल है, ठीक है। ये हमेशा क्या करेगा, नेसेंट ऑक्सीजन निकाल देगा, और क्योंकि इसने नेसेंट ऑक्सीजन निकाला है तो यही रिस्पॉन्सिबल होता है Ozone के ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर के लिए। ये जो नेसेंट ऑक्सीजन इसने निकाला है ये रिस्पॉन्सिबल होता है Ozone के ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर के लिए। ध्यान से देखिएगा, ये जो नेसेंट ऑक्सीजन निकालता है ये रिस्पॉन्सिबल होता है Ozone के ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर के लिए। ये एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, यहाँ नेगेटिव गिब्स फ्री एनर्जी होती है। यही बात यहाँ मेंशन्ड भी है कि हमारे पास में Ozone थर्मोडायनेमिकली अनस्टेबल होता है विद रिस्पेक्ट टू ऑक्सीजन। ये हमेशा टूट के रहना चाहता है। किसमें टूट के रहना चाहता है? इस प्रोसेस में। और इस ऑक्सीजन के निकलने की वजह से दो बातें होती हैं, एक तो इसका ऑक्सीडाइजिंग नेचर बहुत अच्छा बन जाता है, और एक बेटा इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टी आ जाती है। क्या आ जाती है? ब्लीचिंग प्रॉपर्टी, कि ये किसी कलर्ड चीज को कलरलेस कर सकता है, ठीक है, वो भी नेसेंट ऑक्सीजन की वजह से। तो nascent oxygen is responsible for ozone का ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर, और इसका जो ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर है उसकी वजह से होता क्या है, अच्छी अच्छी चीजें ऑक्सीडाइज हो जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने सल्फाइड आयन लिया, पीबीएस में लेड सल्फाइड है ना, तो ध्यान से देखो, अगर आपने सल्फाइड आयन लिया, इसको O3 से रिएक्ट करवाया तो होगा क्या, ये O3 तो अपना टूटता है O2 और नेसेंट ऑक्सीजन में, तो O2 तो आपका अलग चला जाएगा, ये नेसेंट ऑक्सीजन इस सल्फाइड को क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज, किसमें, सल्फेट में। ये नेसेंट ऑक्सीजन इस ऑक्साइड सल्फाइड को क्या कर देगा, सल्फेट में ऑक्सीडाइज कर देगा, O2 अलग निकल गया। ठीक इसी प्रकार अगर यहां I माइनस को रिएक्ट करवाया तो I माइनस के केस में भी क्या होगा, O3 तो अपना O2 और नेसेंट ऑक्सीजन में टूटेगा, O2 तो अलग चला जाएगा, ये नेसेंट ऑक्सीजन इस I माइनस को ऑक्सीडाइज करके किधर ले आएगा, I2 में, ठीक है। तो ये बेटा हर चीज को ऑक्सीडाइज करने की कोशिश करता है Ozone, किसकी हेल्प से करता है, अपने नेसेंट ऑक्सीजन की हेल्प से। किसकी हेल्प से? नेसेंट ऑक्सीजन की हेल्प से। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आपको जानना कि ऐसा होता है, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज और है, अगर आप आयोडीन के साथ Ozone का रिएक्शन करवाओ तो दो तरीके की प्रक्रियाएं हो सकती है। एक होता है ड्राई I2 के साथ टेस्ट, एक होता है मॉइस्ट I2 के साथ। अगर तुमने नमी वाला आयोडीन लिया तो ये इसको ऑक्सीडाइज करके आयोडिक एसिड में कन्वर्ट कर देगा, जीरो से प्लस फाइव।
ठीक है, Ozone खुद तो O2 में चला गया, नेसेंट ऑक्सीजन इसको ऑक्सीडाइज कर देगा इसमें। पर अगर मॉइस्ट की जगह तुमने ड्राई आयोडीन लिया तो ड्राई आयोडीन में क्या होता है, ये बनाता है आई फोर ओ नाइन। ये इंपॉर्टेंट है, इस पे सवाल आया था जेई मेंस में, जेई मेंस में आया तो NEET में भी आ सकता है कि ड्राई आयोडीन के साथ Ozone कैसे रिएक्ट करता है। तो जनता को ये रिएक्शन याद होती है, बट ये मॉइस्ट आयोडीन है, ड्राई आयोडीन में आई फोर ओ नाइन बनता है, ऐसा स्ट्रक्चर होता है आयनिक वाला। सही है, ठीक है साहब, बहुत बढ़िया, ओके। अगर आई फोर ओ नाइन समझ में आया तो अब हम बात करते हैं इसके ऑक्साइड्स की। तो सल्फर के ऑक्साइड्स पढ़ने होते हैं हमें। सल्फर के दो तरीके के ऑक्साइड्स होते हैं, SO2 और SO3। SO2 की अगर आप बात करते हो, SO2 की अगर आप बात करते हो तो हम बोलते हैं यहां पे आपके दो पी पाई पी पाई बॉन्ड्स बनते हैं। पर अगर आप SO3 की बात करते हो तो एक तो पी पाई पी पाई बनता है, बचे हुए दोनों क्या बनते हैं, पी पाई डी पाई। क्या बनते हैं, P pi D pi. Clear है, यहां पी पाई पी पाई, यहां पी पाई डी पाई बॉन्ड्स बन जाते हैं। ठीक है साहब, SO2 और SO3 समझ में आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं है, पक्का ना? बहुत बढ़िया। अगर ऐसा है SO2 और SO3 में तो इंपॉर्टेंट होता है SO2 पढ़ना। और SO2 important क्यों है, क्योंकि SO2 का बहुत अच्छा रिड्यूसिंग बिहेवियर है। जैसे O3 बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग है, वैसे SO2 बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है। अब ये रिड्यूसिंग एजेंट क्यों है, तो बेटा O3 अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्यों था, नेसेंट ऑक्सीजन की वजह से। उसी प्रकार SO2 अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है नेसेंट हाइड्रोजन की वजह से। रिडक्शन का मतलब हाइड्रोजन, ऑक्सीडेशन का मतलब ऑक्सीजन। O3 का ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर था ऑक्सीजन की वजह से, नेसेंट ऑक्सीजन। SO2 का रिड्यूसिंग बिहेवियर है हाइड्रोजन की वजह से, नेसेंट हाइड्रोजन। कैसे बनता है नेसेंट हाइड्रोजन, देखो जब ये पानी से रिएक्ट करता है ना तो H2SO3 बनाता है। Sulphurous acid उतना स्टेबल नहीं होता तो ये फर्दर पानी से रिएक्ट करता है, Sulphuric acid बनाता है जो स्टेबल है, और उसके साथ में क्या रिलीज करता है, नेसेंट हाइड्रोजन। और ये नेसेंट हाइड्रोजन जो है ये अच्छी अच्छी चीजों को क्या कर देता है, रिड्यूस। सल्फ SO2 खुद तो ऑक्सीडाइज हो जाएगा, किस में हो जाएगा, सल्फेट में, क्योंकि सल्फर यहां पे प्लस फोर स्टेट में SO2 में, सल्फेट में प्लस सिक्स हो जाएगा। मैक्सिमम स्टेट सल्फर की प्लस सिक्स हो सकती है, तो खुद तो प्लस फोर से प्लस सिक्स में चला जाएगा, ऑक्सीडाइज होगा, सामने वाले को क्या कर देगा, रिड्यूस। Fe plus three को Fe plus two में रिड्यूस कर देता है ये। ठीक है जी, तो ये बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है जो चीजों को, अच्छी अच्छी चीजों को रिड्यूस कर देता है। देखो Cl2 को Cl minus में रिड्यूस कर दिया, खुद ऑक्सीडाइज हो गया सल्फेट में। सही है। यहां देखो IO3 minus में आयोडीन प्लस फाइव में था, इसको I2 में रिड्यूस कर दिया, प्लस फाइव से जीरो, खुद चला गया सल्फेट में। ठीक है, तो ये प्लस फाइव से जीरो चला गया, खुद चला गया, ऑक्सीडाइज हो गया, सामने वाले को कर दिया रिड्यूस। यहां पे खुद ऑक्सीडाइज हो गया, सामने वाले को कर दिया रिड्यूस। तो एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है ये, और इसके रिड्यूसिंग एजेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, इसके रिड्यूसिंग एजेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है इसका नेसेंट हाइड्रोजन।
इनफैक्ट ये बेटा MnO4 माइनस में Mn प्लस सेवन में होता है, उसको प्लस टू में रिड्यूस कर देता है, खुद सल्फेट में चला जाता है। इसी प्रकार K2Cr2O7 में क्रोमियम प्लस सिक्स में है, उसको प्लस थ्री में रिड्यूस कर देता है। Fe प्लस थ्री को Fe प्लस टू में रिड्यूस कर देता है। तो SO2 chemistry में एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट माना जाता है, और अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट क्यों मानते हैं इसको? नेसेंट हाइड्रोजन की वजह से। सही है, बहुत बढ़िया, इसकी प्रॉपर्टी आपको समझ में आ गई है। अगर ऐसा है तो अब इसका ब्लीचिंग एक्शन भी समझ लो। इसका ब्लीचिंग एक्शन क्यों है? इसका ब्लीचिंग एक्शन है इसके नेसेंट हाइड्रोजन की वजह से। बट Ozone में जो ब्लीचिंग एक्शन था वो परमानेंट था, ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर था, कलर्ड को कलरलेस कर सकता था। यहां पे टेम्परेरी है। क्यों बेटा? ये कलर्ड चीज को कलरलेस कर तो देता है, बट अगर उसको तुमने थोड़ी भी एयर प्रोवाइड करी तो ये दोबारा ऑक्सीडाइज होकर कलर्ड हो जाएगा। मतलब ये रिवर्सिबल प्रोसेस होता है, इसलिए हम कहते हैं इसकी करी हुई ब्लीचिंग परमानेंट नहीं होती है। इसकी करी हुई ब्लीचिंग क्या होती है? टेम्परेरी। जबकि Ozone वाली ब्लीचिंग क्या होती थी? परमानेंट। सही बात है। देखो एक बार ध्यान से, मैं पानी पी लेता हूं फिर आगे बात करते हैं। ठीक है भाई, क्लियर है? ये आपके पास में इसका ब्लीचिंग एक्शन हो गया। अगर ब्लीचिंग एक्शन की बात भी समझ में आती है तो बेटा फिर हमें बात करनी है इसके Oxy acids की। इसके Oxy acids बड़े इंपॉर्टेंट है समझने। अलग-अलग तरीके के Oxy acids होते हैं, जैसे आप बोलते हो H two S O four sulphuric acid, H two S O three sulphurous acid, H two S O five Caro's acid, H two S two O eight Marshall's acid, H two S two O seven, है ना। इस तरीके से अलग-अलग अलग-अलग तरीके के Oxy acids होते हैं। यार यहां पे इंपॉर्टेंट बात ये फंसती है कि हमें ना स्ट्रक्चर बनाने नहीं आ पाते, हम कंफ्यूज रहते हैं कहां एस एस लिंकेज आएगा, कहां एस ओ एस लिंकेज आएगा, कहां S O O S linkage आएगा। तो हमें ये समझना बड़ा जरूरी है कि कैसे डिसाइड करेंगे कि कहां परोक्सी लिंकेज आ सकता है, कहां ऑक्साइड बॉन्ड आ सकता है, कहां डायरेक्ट सल्फर सल्फर का बॉन्ड आ सकता है। तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अल्टीमेटली हमें पढ़ना एच टू एस ओ फोर है थोड़ा सा डिटेल में, बट इनके स्ट्रक्चर्स आपसे पूछे जाते हैं। आपसे ये भी पूछा जाता है H two S four O six, question आएगा S four O six two minus में कैसा स्ट्रक्चर है, एस एस लिंकेज है कि एस ओ एस लिंकेज है कि S O O S linkage है, है ना। तो ये बातें करने के लिए हमें एक ट्रिक सीखनी पड़ेगी, ध्यान से सुनना मेरी बात। हम क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना मुझे लगता है आप सबको आता है, राइट। तो बेटा एक होती है कैलकुलेटेड ऑक्सीडेशन स्टेट आपको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना सबको आता है, हम ओएस से रिप्रेजेंट करते हैं इसको। एक होती है बेटा कैलकुलेटेड ऑक्सीडेशन स्टेट, एक होती है maximum oxidation state. Maximum oxidation state क्या होती है? जो उस ग्रुप की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट है, जैसे सल्फर की प्लस सिक्स है, है ना, क्रोमियम की प्लस सिक्स है, ठीक है, इस तरीके से Phosphorous की प्लस फाइव है, तो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेटेड जो भी फॉर्मूले से कैलकुलेट होके आ रही है। तो बेटा इस पे आपको खेलना होता है कैलकुलेटेड ऑक्सीडेशन स्टेट और मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट पे। ध्यान से देखिएगा, एक केस ये होता है जब calculated oxidation state maximum oxidation state के बराबर आ जाए। ध्यान से सुनना इस चीज को। एक ये होता है, यहां पे ज्यादा कर लो, calculated oxidation state maximum oxidation state से ज्यादा आ जाए। एक होता है calculated oxidation state maximum oxidation state के बराबर आ जाए। एक आपका केस होता है जब calculated oxidation state maximum oxidation state से कम आ जाए। सही है, ये तीन कैटेगरीज पॉसिबल हैं आपके पास। अगर ये तीन कैटेगरीज पॉसिबल हैं तो मैं बताता हूं, अगर तुम्हारी calculated oxidation state maximum state से ज्यादा आ गई तो बेटा यहां पे होता है पेरोक्सी बॉन्ड। क्या आएगा? पेरोक्सी लिंकेज। इस बात का प्रूफ है कि उस स्ट्रक्चर में पेरोक्सी लिंकेज आएगा। अगर कैलकुलेटेड स्टेट मैक्सिमम के बराबर आ गई तो फिर बेटा यहां पे आता है ऑक्सी बॉन्ड, मतलब एसओएस टाइप का बॉन्ड आएगा, जबकि यहां एसओओएस टाइप का बॉन्ड आएगा। इनफैक्ट ये सिर्फ सल्फर पे लागू नहीं है, यूनिवर्सल बता रहा हूं मैं तो आपको, ठीक है। अच्छा, अगर कैलकुलेटेड मैक्सिमम से कम आ गया तो फिर यहां पे होगा एलिमेंट एलिमेंट बॉन्ड, कोई ऑक्सीजन बीच में नहीं आएगी, कोई पेरोक्सी लिंकेज नहीं आएगी, कुछ नहीं आएगा, ठीक है। यानी कि पेरोक्सी बॉन्ड कैसा होता है? कुछ ऐसा, element oxygen oxygen element. Oxy bond कैसा होता है? एलिमेंट ऑक्सीजन एलिमेंट। और एलिमेंट एलिमेंट कैसा होता है? ऐसा। सही है। इस तरीके की कैटेगरीज होती हैं। अब ये कैसे चेक करें और कितने पेरोक्सी बॉन्ड आएंगे, तो एक एक करके केस डिस्कस करते हैं। केस वन, मैंने बोला यदि calculated oxidation state maximum oxidation state से ज्यादा आती है तो आप मुझे कह रहे हो पेरोक्सी बॉन्ड आएगा। अब क्वेश्चन आता है, सर ये तो आपने बता दिया कि पेरोक्सी बॉन्ड आएगा, बट हमें कैसे पता चलेगा कितने पेरोक्सी बॉन्ड आएंगे, एक या दो या तीन या कितने? तो बेटा उसके लिए भी ट्रिक है हमारे पास। क्या ट्रिक है? अगर नंबर ऑफ पेरोक्सी बॉन्ड निकालने हैं, अगर नंबर ऑफ पेरोक्सी बॉन्ड्स निकालने हैं तो आप क्या करो, calculated oxidation state minus maximum oxidation state divided by one या टू, ठीक है। या तो वन से डिवाइड करो या टू से डिवाइड करो। अब कब वन से करेंगे कब टू से करेंगे, तो सुनना ध्यान से।
यदि सेंट्रल एटम का नंबर, यदि सेंट्रल एटम का नंबर दो के बराबर या दो से ज्यादा है तो आप डिवाइड करो वन से। तो आप किससे डिवाइड करो? वन से। यदि सेंट्रल एटम का नंबर एक है तो आप डिवाइड करो टू से। अभी एग्जाम्पल से प्रूव करके बताता हूं, ठीक है, इतनी सी बात है। अब इसको अप्लाई करके देखते हैं। हम दो एग्जाम्पल लेते हैं, H two S two O eight, let's say मैंने ये लिया, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले सल्फर पे मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट सबको पता है प्लस सिक्स ही हो सकती है। कैलकुलेटेड ऑक्सीडेशन स्टेट फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, कितनी आएगी? हाइड्रोजन पे two into plus one, sulphur पे एक्स मान लेते हैं तो टू एक्स, और ऑक्सीजन पे एट इंटू माइनस टू और ओवरऑल जीरो। तो ये हो जाएगा two plus two x minus sixteen is equal to zero. तो टू एक्स की वैल्यू आएगी फोर्टीन और एक्स की वैल्यू आएगी प्लस सेवन। ध्यान से देखना, क्या calculated oxidation state maximum oxidation state से ज्यादा आ गई क्या? अगर ज्यादा आ गई मतलब यहां पे क्या होगा? परोक्सी बॉन्ड होगा। अब ये भी चेक कर लो कितना होगा, फिर स्ट्रक्चर बनाना तो एक मिनट का खेल है। अगर कितना होगा परोक्सी बॉन्ड ये निकालना है तो बेटा नंबर ऑफ परोक्सी बॉन्ड निकालना तो इजी है। कैसे निकालूंगा? Calculated state minus maximum state, seven minus six divided by one या टू। अगर सेंट्रल एटम दो या दो से ज्यादा है तो किससे डिवाइड करते हैं? वन से। यहां पे सेंट्रल एटम सल्फर एक दो है ना, तो वन से डिवाइड हो जाएगा, तो कितनी परोक्सी बॉन्ड आ गई? वन। अगर एक परोक्सी बॉन्ड आ गया तो अब तो चीजें आसान है। कैसे बनता है ये? देखो एस टू ओ एट है तो ये तो तुम्हें लगाना आना चाहिए, Sulphuric acid जैसा स्ट्रक्चर। इतना मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं आपको आना चाहिए। अब क्या लग गया? दो एच टू लग गए, तीन और तीन छह ऑक्सीजन हो गए, बचे दो ऑक्सीजन। वो ऑक्सीजन यहां कैसे आ जाएंगे? परोक्सी बॉन्ड की तरह। एक परोक्सी बॉन्ड आ गया। सही है, क्लियर है, ठीक है। आप लोग एग्जाम्पल में ट्राई करिएगा, सी आर ओ फाइव, आप लोग ट्राई करिएगा H two S O five, ठीक है। ये होमवर्क में ट्राई करिएगा और देखिएगा कितने कितने परोक्सी बॉन्ड आ रहे हैं। सही है, बहुत बढ़िया। ये था पहला केस। हम चलते हैं केस टू की तरफ। अगर हमें जाना है केस टू की तरफ, केस टू की तरफ, तो केस टू है जब calculated oxidation state maximum oxidation state के बराबर आती है। जब कैलकुलेटेड स्टेट मैक्सिमम के बराबर आ जाए तब क्या होगा? तब आपके कैसे बॉन्ड्स लगते हैं? एस ओ एस वाले बॉन्ड लगते हैं। कैसे लगते हैं? एस ओ एस वाले बॉन्ड लगते हैं। ठीक है जी, ठीक है साहब। अगर ऐसा करके देखना है तो ध्यान से देखो, क्या एग्जांपल ले लूं मैं यहां पे? मैं यहां पे ले लूं H two S two O seven.
ठीक है, अगर H2S2O7 मैंने ले लिया तो यहाँ पे क्या होगा, 2 plus two x minus fourteen is equal to zero, two x is equal to twelve, x is equal to plus six. बेटा ये तो आ गई कैलकुलेटेड ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है। और सल्फर के लिए मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट आपको पता ही है कितनी होती है, प्लस सिक्स। अगर कैलकुलेटेड स्टेट मैक्सिमम के बराबर है तो ये इस बात का प्रूफ है कि इस स्ट्रक्चर में पेरोक्सी लिंकेज नहीं होगा, ऑक्साइड लिंकेज होगा, मतलब एस ओ एस बॉन्ड होगा। कैसा होगा? S O S bond. अगर एस ओ एस बॉन्ड होगा तो बस अब तो करना ही है, स्ट्रक्चर ही बनाना है। तो बेटा सबसे पहले तो क्या करा करो, देखो ऊपर नीचे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन तो लगा ही दिया करो, दो सल्फर थे ये लग गया। अब जितने एच है उतने OH वाले पेयर बना दो। अब देख लो ध्यान से, तीन ऑक्सीजन यहाँ लग गए, तीन ऑक्सीजन यहाँ लग गए, छह ऑक्सीजन हो गए, दो हाइड्रोजन हो गए, बचा क्या एक ऑक्सीजन। अब ये तो अंडरस्टूड ही, हमने अभी समझ ही लिया, वो ऐसे आ जाएगा बीच में, दैट्स इट। सही है। H two S two O seven, इसको ओलियम भी कहते हैं, राइट। ठीक है, एक एग्जाम्पल और देखते हैं। अच्छा, इसके लिए आपको होमवर्क देता हूं, आप लोग ट्राई करिएगा। चलो कोई नहीं, इस पे बात करेंगे, अलग से एक वीडियो बनाएँगे जिसपे और डिटेल में बात करेंगे इसके ऊपर, ठीक है। अभी हम बात करते हैं केस थ्री की। अगर हम बात करते हैं केस थ्री की, तो केस थ्री है जब calculated oxidation state maximum oxidation state से कम आएगा। अगर calculated oxidation state maximum oxidation state से कम आएगा तो बेटा इस केस में एग्जांपल लेते हैं अपन H two S two O three, H two S two O three, ठीक है, थायोसल्फ्यूरिक एसिड कहते हैं इसको। ध्यान से देखिए, मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट तो सभी को पता है प्लस सिक्स होगी, ठीक है। कैलकुलेटेड ऑक्सीडेशन स्टेट तो सल हाइड्रोजन की वजह से टू इंटू प्लस वन, ये हो गया टू एक्स और ये हो गया minus six equal to zero, two x minus four equal to zero, तो एक्स की वैल्यू आ गई प्लस टू। ध्यान से देखो, कैलकुलेटेड स्टेट मैक्सिमम से कम आ रही है। अगर ऐसा है तो यानी कि ये अंदेशा लगता है कि यहाँ पे कैसा लिंकेज होने वाला है, एलिमेंट एलिमेंट लिंकेज। कैसा होने वाला है बेटा? एलिमेंट एलिमेंट लिंकेज। और एलिमेंट एलिमेंट लिंकेज है तो मतलब क्या करना पड़ेगा भाई, सीधी सी बात है, एस और एस के बीच में तो बॉन्ड बनाना है, दो सल्फर हो गए, अब दो हाइड्रोजन बचे हैं तो दो OH भी लगाने हैं, दो OH भी लगाने हैं, बचा एक ऑक्सीजन वो ऐसे लग जाएगा। सही बात है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम बोलेंगे यहाँ पे ऐसा बॉन्ड बनेगा, element element bond, element element bond बन जाएगा, दैट्स इट। क्लियर है? ये बन गया आपका H two S two O three. अब आप कहोगे सर आपने दोनों OH एक ही सल्फर पे क्यों लगा दिए, इस पे क्यों नहीं लगाया? बेटा बात है H two S two O three बना कैसे होगा ये सोच। तुम्हारा H two S O four होता है Sulphuric acid, और ये बात आपको अच्छे से पता होनी चाहिए कि जब मैं एक ऑक्सीजन को हटा के सल्फर जोड़ देता हूं तो बनेगा H2S2O3। तो Sulphuric acid का स्ट्रक्चर क्या होता है? S double bond O double bond O OH OH, एक ऑक्सीजन जाएगा जब भी तो एक सल्फर आएगा, तो वैसा ही स्ट्रक्चर बन गया दिखने में। एलिमेंट एलिमेंट लिंकेज, इस पे एक वीडियो मैं डिटेल में बनाऊंगा जिसमें बहुत सारे एग्जाम्पल कराऊंगा। अभी मैंने पी ब्लॉक के पर्सपेक्टिव से चीजें समझाई हैं, ठीक है जी। तो आपको कोई भी स्ट्रक्चर दे दे, S four O six two minus, S two O three two minus, कोई भी दे दे, आप हर स्ट्रक्चर में ये फॉर्मूले लगा के चेक कर सकते हो और प्रिडिक्ट कर सकते हो परोक्सी बॉन्ड है, ऑक्साइड बॉन्ड है या एलिमेंट एलिमेंट बॉन्ड है, ठीक है। ट्राई करके देखिएगा। चलो तो बेटा ये हमने Oxy acids निपटा दिए, किसके? ऑक्सीजन फैमिली के। फिर आता है सबसे इंपॉर्टेंट आपका Sulphuric acid, जिसे H2SO4 कहते हैं। Sulphuric acid का स्ट्रक्चर तो आपको बनाना आना ही चाहिए, ये होता है। इसे बेटा किंग ऑफ केमिकल कहा जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट केमिकल है। इसको कॉन्टैक्ट प्रोसेस से बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? हम बोलते हैं सल्फर पे ऑक्सीजन रिएक्ट करके पहले SO2 बनाएंगे, SO2 से SO3 बनाएंगे। यहां पे कैटलिस्ट यूज होता है V2O5, ठीक है। यहां पे कैटलिस्ट कौन यूज होता है? V2O5। इसी पे सवाल आता है कि SO2 से SO3 बनाने के लिए आप क्या करते हो? V2O5 catalyst लेते हो। ये जो SO3 आपका बना है, ये जो SO3 आपका बना है, इसको आप H2SO4 से रिएक्ट करवाते हो और ओलियम बनाते हो। किससे रिएक्ट कराते हो? कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 से ओलियम बनाते हो। और ये जो ओलियम आपका बना, ये जो ओलियम आपका बना, इसको अब आप डाइल्यूट करते हो, इसका आप डाइल्यूशन करते हो और फाइनली आपका क्या बन जाता है? H2SO4, जो आपका डाइल्यूट Sulphuric acid है, ठीक है। तो ओलियम से Sulphuric acid बनता है, डायरेक्ट नहीं यूज होता, पहले कॉन्सेंट्रेटेड यूज करना पड़ता है, ठीक है जी। इसकी खास बात क्या है? इसकी खास बात है कि ये बहुत अच्छा डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, ये गैसेस में से पानी निकालने के काम आता है, ठीक है। That's all about, sorry, that's all about sulphuric acid. Contact process important है, एक बार एनसीईआरटी से गो थ्रू करना। हमने सल्फर से सल्फर डाइऑक्साइड बनाया, सल्फर डाइऑक्साइड से सल्फर ट्राइऑक्साइड बनाया, सल्फर ट्राइऑक्साइड से हमने ओलियम बनाया और ओलियम का डाइल्यूशन करा के हमने Sulphuric acid बनाया। सही है, ओके जी। अगर ऐसा है तो अब हम आते हैं ग्रुप 17 पे। ग्रुप 17 है बेटा आपका हैलोजन्स। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है क्लोरीन और एक इनका बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ऑर्डर, ठीक है जी। बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ऑर्डर और क्लोरीन। बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ऑर्डर क्या होता है? आपसे बोलता है F2, Cl2, Br2 और I2, इनमें बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ऑर्डर बताओ। तो बेटा बात वही है, फ्लोरीन और फ्लोरीन, जो मैंने N2 के टाइम नहीं बताया था, साइज छोटा है, लोन पेयर्स की वजह से बहुत ज्यादा रिपल्शन हो जाता है और रिपल्शन की वजह से यहां पे बॉन्ड इतना स्टेबल नहीं रह पाता, तो इसकी एनर्जी कम हो जाती है और इसकी एनर्जी कम होके जो एक्सपेरिमेंटल ऑर्डर देखा जाता है वो हो जाता है ये।
वो ऑर्डर क्या हो जाता है आपका? ये। तो ये ऑर्डर आपको पता होना चाहिए। फ्लोरीन पीछे आ जाता है, ब्रोमीन से पीछे आ जाता है। कारण क्या है कि भाई यहाँ पे inter electronic non bonding electron का रिपल्शन है, जिसकी वजह से F2 उतना स्टेबल नहीं रह पाता, तो उसकी एनर्जी कम हो जाती है। सही है, ये ऑर्डर आपको अच्छे से पता होना चाहिए। एक और अच्छी बात है कि हैलोजन्स में ना बड़े भाई को लेके बड़ी इज्जत है। इज्जत कैसे है? जो उनसे बड़ा है उसको कहेंगे भैया हम आपको ऑक्सीडाइज करवा देंगे, आप खुश रहने चाहिए वो लाइफ में। तो ये हमेशा अपने से बड़े एटॉमिक नंबर वाले हैलोजन को इजीली ऑक्सीडाइज करवा देते हैं, खुद को क्या कर लेते हैं, रिड्यूस कर लेते हैं कि बड़े भाई की इज्जत बहुत है। तो देखो ध्यान से, halogen oxidizes halide ion of higher atomic number. जैसे अगर F2 के साथ मैंने Cl minus रखा तो F2 कहेगा कि भैया मैं तो रिड्यूस हो जाऊंगा, आप ऑक्सीडाइज हो जाओ। ठीक है, Br minus रखा तो भी यही होगा, I minus रखा तो भी यही होगा, पर हां अपने से बड़े वालों के लिए, छोटे वालों के लिए नहीं। फॉर एग्जाम्पल मैंने Cl2 के साथ में X minus रखा तो अब Cl2 Br minus को सर्विस दे देगा अपनी, I minus की भी हेल्प कर देगा अपनी तरफ से, पर F minus की नहीं करेगा, छोटों की नहीं बड़ों की। बड़ों को ये क्या कर देते हैं, ऑक्सीडाइज कर देते हैं, खुद क्या हो जाते हैं, रिड्यूस। इस पे सवाल आया हुआ है, ये आपको आनी चाहिए बात, सही है। और ऐसे ही एक इंपॉर्टेंट चीज आती है इनकी पानी के साथ में रिएक्शन। क्या चीज, ध्यान से देखना, फ्लोरीन जो है ये अगर पानी के साथ रिएक्ट करता है तो HF बनाता है और ऑक्सीजन गैस बनाता है। फ्लोरीन अगर पानी के साथ रिएक्ट करता है तो HF बनाता है और ऑक्सीजन गैस निकालता है। जबकि क्लोरीन और ब्रोमीन अगर पानी के साथ रिएक्ट करते हैं तो बेटा ये HCl या HBr बनाते हैं और साथ में HOCl या HOBr बनाते हैं। हम कहते हैं हाइड्रोहैलिक एसिड और हाइपोहैलस एसिड्स बनाते हैं, सिर्फ क्लोरीन और ब्रोमीन। ठीक है, क्लोरीन वाटर के साथ करेगा तो HCl और HOCl बनाएगा, ब्रोमीन करेगा तो HBr और HOBr बनाएगा। ठीक है, फ्लोरीन HF और O2 बनाता है और आयोडीन पानी के साथ रिएक्ट ही नहीं करता, जबकि उसका रिवर्स रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होता है। जो फ्लोरीन के प्रोडक्ट्स है ना, वैसा ही कुछ रिवर्स रिएक्शन जो है इसका स्पॉन्टेनियस है। I2 water के साथ रिएक्ट नहीं करता, नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, उल्टा जरूर हो जाता है। ठीक है, ये ध्यान रखने की बात है। अगर ऐसा है, अगर ऐसा है पानी के साथ की रिएक्शन समझ आई, तो अब आता है इनका एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर। क्या आता है इनका एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर? तो बेटा ध्यान से देखिएगा, जैसे जैसे मैं डाउन द ग्रुप जाता हूं मेरी बॉन्ड लेंथ बढ़ती जाती है साइज बढ़ने के साथ। अगर बॉन्ड लेंथ बढ़ती है तो क्वेश्चन कहता है इनमें एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर बताओ। बेटा अच्छा एसिड कौन होगा? अच्छा एसिड वो होगा जो इजीली H प्लस दे देगा। जो इजीली H प्लस दे देगा वो अच्छा एसिड है। अब एक बात बताओ, यहां बॉन्ड काफी क्लोज है एटम्स, इजीली H प्लस नहीं लूज करना चाहेंगे, अट्रैक्शन है, जबकि यहां पे दूर दूर है, यहां से H प्लस चला जाएगा, I माइनस को इतना फर्क भी नहीं पड़ेगा। तो बेटा इसने इजीली H प्लस लूज कर दिया, जबकि इसने इजीली H प्लस लूज नहीं किया। हम बोलेंगे जैसे जैसे नीचे जाते हैं आपकी H प्लस लूज करने की टेंडेंसी बढ़ती जाती है, एसिडिक स्ट्रेंथ भी बढ़ती जाती है। तो HI सबसे बढ़िया एसिड, फिर HBr, फिर HCl और सबसे बेकार HF।
सही बात है, क्लियर है? ये एसिडिक स्ट्रेंथ है, ये भी पूछा जाता है आपसे। अब बात आ जाती है क्लोरीन की प्रिपरेशन की, कि क्लोरीन कैसे बनता है। तो क्लोरीन जो है बेटा वो दो तरीकों से पढ़ते हो आप लोग। एक तो ये MnO2 की हेल्प से बनाते हो आप, कि जब MnO2 पे HCl पास करवाया तो क्लोरीन बन जाएगा। और एक होता है डेकन्स प्रोसेस, कि जब HCl से MnO2 की जगह O2 पास करवाया in presence of CuCl2 catalyst तो क्लोरीन बन जाता है। ये दो प्रोसेस आपको पता होने चाहिए कि भाई HCl पे अगर MnO2 पास करवाऊंगा तो भी क्लोरीन बन सकता है, और अगर मैं CuCl2 पास करवाऊंगा O2 की प्रेजेंस में तो भी क्लोरीन बन सकता है। सही है, ये दो क्लोरीन के प्रोसेस हैं। क्लोरीन भी बहुत अच्छा ब्लीचिंग एजेंट है। जैसे SO2 एक ब्लीचिंग एजेंट था बट टेम्परेरी ब्लीचिंग करता था, Ozone ब्लीचिंग एजेंट था परमानेंट करता था, Ozone करता था नेसेंट ऑक्सीजन की वजह से, क्लोरीन भी करता है नेसेंट ऑक्सीजन की वजह से। कैसे बेटा? जब क्लोरीन को पानी से रिएक्ट करवाते हो ना तो तुम्हारा HCl और HOCl बनता है। आज ही बात करी थी हमने, अभी थोड़ी देर पहले ही करी है कि क्लोरीन वाटर के साथ रिएक्ट करके HX और HOX बनाता है। HCl तो पड़ा रहता है, ये जो HOX इतना स्टेबल नहीं होता, ये टूट जाता है HCl और नेसेंट ऑक्सीजन में। तो अल्टीमेटली दो मोल तो HCl के बन गए, एक नेसेंट ऑक्सीजन आ गया। ये इसके ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होने में भी हेल्प करता है और इसके ब्लीचिंग एजेंट में भी हेल्प करता है। और यहां भी ब्लीचिंग कैसी होती है? परमानेंट, क्योंकि ये वापस से रिवर्सिबल रिएक्शन शो नहीं करता, ये भी कलर्ड चीजों को कलरलेस कर देता है। ठीक है जी, क्लोरीन भी ब्लीचिंग में हेल्प करता है ऑक्सीडेशन के थ्रू, SO2 bleaching में हेल्प करता है रिडक्शन के थ्रू, Ozone ब्लीचिंग में हेल्प करता है ऑक्सीडेशन के थ्रू, राइट। ठीक है साहब, बहुत बढ़िया। अगर ये बात समझ आती है तो एक इंपॉर्टेंट चीज आती है यहाँ पे Interhalogen compounds. Interhalogen compound जिसकी हाईलाइट है, उसकी खास बात है स्ट्रक्चर्स, जो मैं आपको बनानी सिखा चुका हूं ऑलरेडी Hybridisation के थ्रू। आपको ये समझना है बनते कैसे हैं। तो जब दो हेलोजन एक दूसरे के साथ रिएक्ट कर लेते हैं तो Interhalogen कंपाउंड बनते हैं, जैसे IF7, जैसे ClF3, जैसे ClF, जैसे BrF5। ये जब दो हेलोजन एक दूसरे से रिएक्ट कर लेते हैं ना तो Interhalogen compounds बनाते हैं। ठीक है बेटा, इनके स्ट्रक्चर्स पूछे जाते हैं जो आपको आने चाहिए। और एक और इंपॉर्टेंट बात, दो एटम्स जो Interhalogen बना रहे हैं उनमें साइज का जितना ज्यादा अंतर होगा उतने ज्यादा एटम वो कैरी कर पाएंगे। जैसे आयोडीन बहुत बड़े साइज का है, फ्लोरीन बहुत छोटे साइज का है, तो क्योंकि इनमें साइज का बहुत अंतर है इसलिए आयोडीन अपने साथ सात फ्लोरीन रख पाता है, जबकि क्लोरीन और फ्लोरीन में उतना बड़ा अंतर नहीं है, तो क्लोरीन मैक्सिमम तीन ही फ्लोरीन अपने साथ बिठा सकता है। तो जितना ज्यादा साइज का अंतर होगा उतने ज्यादा नंबर ऑफ एटम्स होंगे। ठीक है, इनको हम एक्स एक्स डैश से रिप्रेजेंट करते हैं, एक्स एक्स डैश, जहां पे एक्स तो होता है बड़े साइज वाला हेलोजन और एक्स डैश होता है छोटे साइज वाला हेलोजन।
सही है बेटा जी। एक्स एक्स डैश जो बॉन्ड है आपके पास में, ठीक है, जो एक्स एक्स डैश बॉन्ड है Interhalogen compounds में हम बोलते हैं X X dash bond weak होता है एज कंपेयर टू हैलोजन्स। मतलब आप बोलोगे सी एल एफ बॉन्ड जो है वो वीक होगा as compare to C L C L bond, ठीक है। इसी वजह से Interhalogen रिएक्टिव ज्यादा होते हैं कि वो अपना बॉन्ड इजीली तोड़ना चाहते हैं, ज्यादा स्टेबल नहीं है, इजीली तोड़ देंगे और रिएक्ट कर जाएँगे। इन पे क्वेश्चन अगर आएगा तो या तो इस पे आएगा थियोरिटिकल या आएगा स्ट्रक्चर बेस्ड। ये वाली चीज बता रहा हूं मैं, बट एज सच इस पे सवाल कभी पूछा नहीं गया है कि जब Interhalogen कंपाउंड का Hydrolysis करते हैं तो क्या होता है। जो बेटा आपका छोटे साइज वाला हैलोजन होता है वो तो हाइड्रोहेलाइड बनाता है, और जो बड़े साइज वाला होता है वो हाइपोहेलाइड बनाता है। बट ये फिक्स नहीं है कि हाइपोहेलाइड ही बनाएगा, ये जरूरत पड़ने पे हैलेट भी बना सकता है, जरूरत पड़ने पे पर हैलेट भी बना सकता है। तो बड़े साइज वाला हैलोजन कुछ भी बना सकता है, छोटे वाला एच एक्स ही बनाएगा हमेशा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। Interhalogen में ध्यान रखने की बात है वो बॉन्ड रिएक्टिव होता है क्योंकि वीक होता है, और इनके स्ट्रक्चर्स बनाने आने चाहिए। स्ट्रक्चर्स आपको स्टेरिक नंबर मेथड से आते हैं, ठीक है। That's all about interhalogen compound. अगर हम ग्रुप 18 की बात करें तो उसमें तो है ही क्या, सारे आपके नोबल गैसेस हैं, रिएक्ट करती नहीं है, ज्यादा कंपाउंड इनके हैं नहीं। कंपाउंड जो है वो क्या है, एक्सी के फ्लोरीन के साथ या एक्सी के ऑक्सीजन के साथ, ठीक है। प्रेपरेशन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, इनके स्ट्रक्चर्स इंपॉर्टेंट हैं, और स्ट्रक्चर्स आपको अब सारे बनाने आते हैं, चाहे XeF2 हो, चाहे XeF4 हो, चाहे XeF6 हो, राइट। इंपॉर्टेंट एक चीज ये है कि जब आप इनका Hydrolysis करते हो तो क्या होता है। तो बेटा जब XeF2 का Hydrolysis करते हैं तो क्वेश्चन आता है प्रोडक्ट क्या बनता है, तो Xe plus HF plus O2। याद रखना इसको, इसको एक जोड़ूँगा मैं एक चीज से अभी। जब XeF2 का Hydrolysis करूँगा तो बनेगा Xe plus HF plus O2। अब जब मैं XeF4 का Hydrolysis करूँगा तो देखो XeHFO2 तो एज इट इज आ गया XeF2 से। याद करने का तरीका है, एक नई चीज बन गई XeO3, ठीक है। XeF2 के Hydrolysis में बन रहा था Xe, HF और O2, एक नई चीज जुड़ गई आके XeO3। बैलेंस तुम करते रहना, ठीक है, ये याद करने का तरीका है। और XeF6 का Hydrolysis करते हैं तो बनता है XeO3 और HF। पर XeF6 का Hydrolysis इतना आसान नहीं होता है। XeF6 का Hydrolysis मल्टीपल स्टेजेस में होता है। आप बोलते हो कि जब XeF6 का Hydrolysis सबसे पहले करते हैं हम, तो सबसे पहले बनता है XeOF4। जब इसका फिर से Hydrolysis करते हैं तो बनता है XeO2F2। और जब इसका फिर से Hydrolysis करते हैं, जब हम इसका फिर से Hydrolysis करते हैं तब जाके बनता है आपका XeO3 और HF। और इसको आपकी एनसीईआरटी क्या बोलती है कि पार्शियल Hydrolysis से क्या होता है और कंप्लीट Hydrolysis से क्या होता है। तो पार्शियल Hydrolysis से XeOF4 बनेगा, थोड़ा और पानी डालोगे तो XeO2F2 बनेगा, और और पानी डालोगे तो फाइनल प्रोडक्ट होगा XeO3 और HF।
बेटा ये रिएक्शंस आप इस तरीके से याद रखिए और इनके स्ट्रक्चर्स आपको बनाने में सिखा चुका हूं। एंड इसी के साथ में भागा दौड़ी करते करते समझते समझते हम पी ब्लॉक के कहां गए हैं, अंत पे आ गए हैं। मैंने आपको पूरा पी ब्लॉक की इंपॉर्टेंट बातें रिवाइज कराने की कोशिश की है। हो सकता है कुछ जगहों पे मेरी स्पीड आपको थोड़ी ज्यादा लगी हो, बट बेटा वो बातें उतनी इंपॉर्टेंट नहीं थी, इसलिए मैंने थोड़ी स्पीड में निकाली। जो बातें बहुत इंपॉर्टेंट थी उन पे मैंने समय देके आपको समझाने की कोशिश की है। आप लोग ध्यान से इसको अच्छे से पढ़िए। इसके बाद एनसीईआरटी जरूर गो थ्रू कर लेना और सारे सवाल NEET के पुराने साल के ट्राई करके देख लो। तुमसे ना बने तो मेरा नाम बदल देना, गारंटी के साथ बोल रहा हूं। अगर आपने इतनी बातें अच्छे से पढ़ी हैं और एनसीईआरटी गो थ्रू कर ली है, सारे सवाल आपके बन जाएंगे। क्लियर है? तो बताओ भैया, फोड़ दोगे कि फूट जाओगे? फोड़ दोगे ना एग्जाम? तो भैया बिल्कुल फोड़ के आना है। जल्दी से रिवाइज करिए, पढ़ते रहिए। मिलते हैं अगली बार एक नई सीरीज के साथ। तब तक के लिए thank you and take care.